हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको फोर्थ क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक का सारा स्टडी मटेरियल बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाया जाता है। तो जैसा कि हमने आपको बताया था कि हम व्याकरण में अब हम अपना एक नया टॉपिक शुरू करने वाले हैं, वो है पत्र। और पत्र जो होते हैं वो आपके दो प्रकार के आते हैं, ठीक है। हमारे संस्कृत में भी जैसे आप अपने हिंदी में प्रार्थना पत्र पढ़ते हैं और एक पत्र पढ़ते हैं, दो तरह के पढ़ते हैं। देखिए, कहने को तो नाम उनके हम कह देते हैं कि प्रार्थना पत्र और पत्र होता बेसिक क्या है, पत्र होता है, ठीक है, लेटर होता है। अब लेटर क्या है, हम जो अपना पत्र लिखते हैं वो दो तरह से लिखते हैं। एक तो हमें औपचारिक रूप से लिखना पड़ता है, एक अनौपचारिक होता है। अब कहेंगे आप औपचारिक और अनौपचारिक क्या होता है। औपचारिक पत्र वो होते हैं जो हम अपनी साधारण बातें उसमें नहीं लिखते हैं, हम उसमें क्या होते हैं, अपना जो विषय है उसको हम पर्टिकुलर उसको बता देंगे और वो हम अपनी कहाँ पे पहुंचा सकते हैं, भाई कोई हमारी समस्या है तो उसको हमें दूसरों तक पहुंचाना है, लेकिन उसको एक तरीके में लिखेंगे, उसमें हम अपनी कुशलता नहीं बताएंगे, उसमें हम अपना ये नहीं बताएंगे कि हमारी दिनचर्या कैसी चल रही है, हम अच्छे हैं, आप अच्छे हो, ये सारी चीज़ें नहीं आएंगी। व्यवहारिकता कहेंगे। औपचारिक हम उसको कहेंगे कि जिसमें हम अपने किसी हमारा एक समस्या है या कोई हमारा विषय है उसके बारे में हम किसी को अवगत कराएं। अब बोले किसको अवगत कराएं, तो बोले जैसे हम विद्यालय में पढ़ते हैं और हमें अपने शिक्षक को या अपने प्रधान अध्यापक को कोई बात कहनी है, तो जो वो हम पत्र लिखेंगे अपने प्रधान अध्यापक को या अपने शिक्षक को या फिर किसी ऑफिस में, सबसे ध्यान रखिएगा कार्यालय में भेजने वाले, किसी भी ऑफिस में भेजे जाने वाले जो भी अपने पत्र होते हैं वो औपचारिक पत्र होते हैं, ठीक है। और अनौपचारिक उसी की जगह पर कौन से होते हैं, जैसे हम अपनी हम कहीं बाहर रहते हैं तो हम अपने पिता को पत्र भेज रहे हैं, हम अपनी माता को पत्र भेज रहे हैं, हम अपने भाई भाई के लिए पत्र लिखते हैं, हम अपनी बहन के लिए पत्र लिखते हैं, हम अपने मित्र के लिए पत्र लिखते हैं, तो ये पत्र हमारे अनौपचारिक में हो जाते हैं, ठीक है। जिनके अगर कुछ भाग देखे जाए तो उनके देखिए, पहले तो अभी क्या होता था कि जब हम लोग पत्र लिखते थे, जब हम अपनी टाइम का बात की बात बताएं कि जब हम लोगों को संस्कृत में पत्र लिखने के लिए आते थे तो हमें पूरा जिस प्रकार से हमें हिंदी में पूरा लिखना पड़ता है उसी प्रकार से हमें संस्कृत में पूरा लिखना होता है। लेकिन अब आपके लिए देखिए उन्होंने बहुत आसान कर दिया, CBSE पैटर्न कितना आसान कर दिया कि उन्होंने क्या कर दिया कि पत्र पूरा वो पूरा सजा के दे देंगे आपको, <laughs> ठीक है, और उसमें से छोटे छोटे से शब्दों को गायब कर देंगे, और वो शब्द गायब भी नहीं करेंगे, उनको भी यहाँ पे कीवर्ड्स के रूप में यहाँ पे दे देंगे आपको, मंजूषा में लिख देंगे यहाँ पे मंजूषा, और कह देंगे बेटा बस इतना कर लो कि इसमें से मंजूषा में से शब्द देख लो और उनको पत्र में लिख दो और पूरे मार्क्स ले जाओ। बताओ इतनी बड़ी चीज़ कहाँ मिल सकती है ना, आपको पूरा ना सेंटेंस लिखने हैं ना वाक्य लिखने हैं, सिर्फ वो शब्द जो, और वो भी अपने मन से नहीं लिखने, वो शब्द जो ऊपर लिखे हैं उनमें से देख के आपको यहाँ पे पूरे कर देने हैं। तो बताओ इतनी सरल सी बात है, इतनी जल्दी कर सकते हैं।
तो कहेंगे मैम थोड़ी सी तो परेशानी आ सकती है, तो परेशानी आ सकती तो इसीलिए तो हम समझा रहे हैं आपको कि क्या करना है, ठीक है। तो देखिए अपन एक पहले अपन उसका पत्र का रूप देख लेते हैं कि कैसा होता है। तो पहले अपन चलते हैं औपचारिक पत्र पर, ठीक है। औपचारिक पत्र में एक जैसे आया कि क्या कह रहे हैं, रुग्णताया, रुग्ण का अर्थ होता है रोग, रुग्णताया क्या होता है यानी रोग से कारणात्, रोग के कारण से अवकाश प्राप्त अवकाश प्राप्त करने के लिए प्रधानाचार्य, देखो प्राप्त प्राप्त करने के लिए, देखिए वही चतुर्थी विभक्ति आ गई। अभी हम जो विभक्तियां समझा रहे थे अब उनसे अर्थ आप तुरंत लगा सकते हो। विभक्तियां हम क्यों समझा रहे थे आपको, क्यों उनके अर्थ बार बार बता रहे थे, इसलिए कि संस्कृत अगर हमें पढ़ना है, हमें हमारे सामने सेंटेंस लिखे हुए हैं, संस्कृत के वाक्य लिखे हुए हैं, उनको हमें पढ़ना है तो हम जो विभक्ति अगर हमें आती हैं तो हमें क्या होगा, हम विभक्तियों के अनुसार उसका अर्थ लगा सकते हैं कि कहाँ पे के लिए लगाना है, कहाँ पे हमें से लगाना है, है ना। तो लिखा है प्रधानाचार्य प्रति, प्रधानाचार्य के प्रति क्या लिखना है आपको, पत्रम, पत्र लिखिए आप। तो कहते हैं हाँ ठीक है लिख देते हैं पत्र। तो वो कह रहे हैं पत्र लिखना भी नहीं है बेटा, इतना इतनी भी आपको परेशानी नहीं उठानी पड़ेगी। आपको क्या करना है कि हमने ये दिए हुए हैं कीवर्ड्स दिए हुए मंजूषा में, यानी एक आपके पास बॉक्स बना हुआ है, उसमें आपके पास आंसर वाले क्या लिखने हैं, छोटे छोटे से शब्द लिखे हुए हैं, उन्हें देखिए और उसमें भर दीजिए। बोले ठीक है कर सकते हैं ऐसा अपन। तो अब हमेशा याद रखिएगा कि जब पत्र के आगे बढ़े अपन, उसके पहले आप इनके है ना अर्थ देख लीजिएगा, इनके हमें सरल सरल जो आपको समझ में आ रहे हैं, मतलब जितना आप हिंदी से उसको ट्रांसलेट कर सकते हो आप उतने उसके अर्थ लिख लीजिए, ठीक है। अच्छा, पत्र की हम अगर उसके पूरे अंगों को देखें तो पहले देखिए, पहले सबसे पहले अगर प्रधानाचार्य को हम लिख रहे हैं तो हम लिखेंगे सेवा में, तो कह दिया सेवायाम, सप्तमी विभक्ति लग गई सेवायाम। जैसे बालिकायाम, सेवा शब्द आकारांत होता है तो ऐसे ही आकारांत में सप्तमी विभक्ति का रूप आप बालिकायाम होता है तो ऐसे कहा कह दिया सेवायाम, यानी सेवा में। प्रधानाचार्य, अब हम कहते हैं ना, जैसे हम अपने उस हिंदी में लिखते हैं तो कैसे कहते हैं, श्रीमान प्रधानाचार्य, श्रीमान प्राचार्य महोदय, महोदय शब्द लगाते हैं, महोदया भी लगाते हैं या महोदय लगाते हैं। तो प्रधानाचार्य महोदय पहले हम उसको लिखेंगे, टू द प्रिंसिपल इंग्लिश में भी लिखते हैं। फिर इसके बाद हम अपने स्कूल का नाम लिखते हैं, तो उन्होंने लिखा है केंद्रीय विद्यालय आर के पुरम सेक्टर द्वितीय नवदेहली और ये, यानी उन्होंने ये पहले क्या करेंगे, सेवा में लिखेंगे पहले हम, उसके बाद हम प्रधानाचार्य लिखेंगे, प्रधानाचार्य महोदय, उसके बाद हम अपने स्कूल का नाम लिखेंगे, स्कूल के बाद फिर बताएंगे, उसका पता बता देते हैं। हम नहीं कहते हैं कि ये ये हमारा स्कूल हो गया भोपाल मध्य प्रदेश और ये, ठीक है। तो उन्होंने भी यही किया कि पहले केंद्रीय विद्यालय बताया, उसका पता बता दिया और वहां पे ये लिख दिया, ठीक है।
ये हमारी क्या हो गई कि उस, इस पते पर हम भेज रहे हैं, इनके लिए भेज रहे हैं। ये इसका अर्थ होता है टू। टू का अर्थ होता है कि जिसके लिए आप पत्र भेज रहे हैं उसका पहले आप बताओ। औपचारिक पत्र में सबसे पहले वही होता है, ठीक है, कि जिसके लिए आप भेज रहे हो कि हम किसके लिए भेज रहे हैं कि सेवायाम प्राचार्य महोदय या प्रधानाचार्य महोदय, फिर उसके बाद उस विद्यालय का नाम लिखेंगे कि कहाँ के प्राचार्य, बोले इस विद्यालय के। विद्यालय कहाँ पे, बोले यहाँ पे विद्यालय है। तो ये चीजें पहले हमें लिखनी पड़ती हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आते हैं कि भाई इनको आप पत्र भेज रहे हो तो किस लिए भेज रहे हो, तो फिर बताते हैं हम विषय। किस पर आते हैं हम, विषय पर। फिर विषय में हमें अपनी तरफ से कुछ नहीं लिखना है, बोले उन्होंने बताया है कि इस विषय पे लिखना है, तो आपको किसके लिए लिखना है, आपको रुग्णतया के लिए चाहिए, लेकिन क्या करना है, आपको अवकाश प्राप्त करना है। तो साधारण सी इतनी सी सारी बात तो हम अंदर लिखेंगे। हम क्या लिखेंगे, आप अवकाश प्राप्त है निवेदन, अवकाश प्राप्त, प्राप्त करने के लिए निवेदन कर रहे हैं, ठीक है, यानी अवकाश चाहिए इसीलिए क्या कर रहे हैं हम, अपना पत्र लिख रहे हैं। आगे बढ़ जाते हैं, फिर कहते हैं हम, फिर अब हमारी बात शुरू होती है। बात शुरू होती है तो उसके पहले हम ये कहेंगे, ऐसा तो नहीं है कि जैसे हमने पत्र का पहले लिखा कि इनके लिए पत्र लिख रहे हैं, फिर विषय लिखा और फिर शुरू हो जाए हम आपसे निवेदन कर रहे हैं कि ऐसा, तो भाई किससे निवेदन कर रहे हैं, महोदय होंगे, श्रीमान होंगे, श्रीमती होंगे, कुछ तो होगा। तो पहले हम उसके लिए क्या करेंगे, सम्मान सूचक कोई शब्द लिखेंगे, जैसे मान्यवरः या महोदया, महोदया या हमारी मान्यवरा। और यहाँ पे अगर हमारे प्रिंसिपल हैं तो क्या करते हैं, महोदयः, ठीक है, ये महोदया लिखा है यानी प्रधानाचार्य के लिए लिख रहे हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अब या भाई अपन किसी के लिए, हमें अलग से कुछ नहीं करना है, हमें अपनी वो देखना है ऊपर जो प्रश्न लिखा हुआ है। यहाँ पे प्रधानाचार्य लिखा है तो हम प्रधानाचार्य के लिए लिखेंगे, और अगर हमारी प्रधानाचार्य लिखी है तो यहाँ पे हम प्रधानाचार्य कर देंगे, तो महोदया, ठीक है। अब क्या कहेंगे, सविनयम, सविनय से, विनय के साथ, विनय के साथ कहते हैं ना, I beg to say that respectfully, कहते हैं ना respectfully I beg to say that, तो वही रिस्पेक्टफुली यानी सविनयम, विनय के साथ। अब क्या कह रहे हैं, विनय के साथ हमें प्रार्थना, हम क्या लिखते हैं, अपनी बात बताएंगे ना, तो क्या कहेंगे आप, मैं, विनय के साथ मैं प्रार्थना करता हूँ कि मेरे, मुझे कल रात से बुखार हो गया है, कल रात से मुझे ज्वर पीड़ित हो गया हूँ, कल रात से मुझे शिरो में वो हो गया है, मतलब हमें जुकाम हो गया है, हमें सर्दी हो गई, हमें खांसी हो गई, जो भी आपका रोग हुआ है वो आपको बता देना है। फिर कहते हैं, अब कह रहे हैं कि फिर क्या बताना है, मुझे कल रात से बुखार हो गया है तो मैं कक्षा में आने में असमर्थ हूँ, अतः आपसे निवेदन है कि मुझे दो दिन का अवकाश प्रदान करें। यही कहते हैं। हिंदी में आपने अपनी एप्लीकेशन का प्रार्थना पत्र का पूरा प्रारूप देखा होगा, नहीं देखा तो भी हम आपको बता रहे हैं कि हम क्या करते हैं, अपने उसके सम्मान सूचक वाक्य को लिखते हैं, फिर उसके बाद बताते हैं कि विनय के साथ मैं प्रार्थना करता हूँ कि मुझे ऐसा शिरोवेदना हो रही है, मतलब सिर में दर्द हो रहा है, तो ईद अस्मात् कारणात् यानी इस कारण से तो अहम विद्यालय में विद्यालय में आने में असमर्थ हूँ, अतः प्रार्थये इसलिए प्रार्थना करता हूँ कि मुझे अवकाश प्रदान करने की कृपा करें। फिर जहाँ पे हमारा यहाँ पे ये खत्म होगा वहाँ पे हो जाएगा धन्यवाद, और धन्यवाद के बाद आ जाता है कि आपका आपका प्रिय शिष्य, आपका आज्ञाकारी शिष्य, यही होता है, यही लिखते हैं हम, आपका आज्ञाकारी शिष्य, आपका प्रिय शिष्य, आपका प्रिय, ऐसे लिखते हैं। लेकिन हम शिष्य क्यों लिखते हैं? क्योंकि भाई हम अपने स्कूल के प्रिंसिपल को लिख रहे हैं और हम आप उस स्कूल के छात्र हैं, उस स्कूल के शिष्य हैं, तो ये चीज़ हमें लिखना ज़रूरी होती है। तो आपका शब्द लगा देंगे तो हम भवतः विनीतः शिष्य, फिर अपना नाम लिख दो, आप किस क्लास के हो उसको लिख दो, सेक्शन भी है तो वो लिख दो, और लास्ट में अपनी दिनांक लिख दो। ये हमारा प्रारूप हो गया, ठीक है। अब हम चलते हैं, अब हम क्या करेंगे, अब इसको फिल करना सीखेंगे। अभी हमने ये समझ लिया कि क्या का कहाँ पे होता है, पहले जिसके लिए होता है वो होता है, फिर उसका प्रारूप बीच में हमें जो मैटर लिखना है वो लिखते हैं, उसके बाद नीचे धन्यवाद लिखते हैं, फिर अपना नाम लिखते हैं, अपनी क्लास लिखते हैं और दिनांक लिखते हैं, ठीक है। ये अपना पूरा मैटर हो गया। अब इसमें अब हम क्या करेंगे, अब हमारे पास जो शब्द दिए हुए हैं यहाँ पे बीच बीच में खाली जगह छोड़ दी, जो अब खाली स्थान है, रिक्त स्थान है, उनकी पूर्ति भी हमें अलग अलग से कहीं से नहीं करनी है। बोले कहाँ से करनी है? बोले यहीं से करनी है। बोले ये लिखा है महोदया, ठीक है। फिर क्या है, निवेदनम अस्ति, निवेदनम अस्ति, निवेदनम, निवेदन, निवेदनम अस्ति नहीं कहेंगे हम, निवेदनम अस्ति, निवेदन है। देखिए महोदय तो शब्द हमें पता है कि ये हमारे महोदय या श्रीमान या उनके लिए बात की जा रही है, जो, जो भी हमारे प्रधानाचार्य हैं या कक्षा शिक्षक है या किसी के लिए। अब कह रहे हैं निवेदनम अस्ति, अलग अलग हटा दीजिए इसको, तो क्या हो जाएगा, निवेदन है, जिसका अर्थ ने हमने क्या कहा है, आप पहले क्या कीजिए, अर्थ लिख लीजिए, पहले उनका हिंदी में अर्थ लिख लीजिए, तो उसको भरने में आपको आसानी हो जाएगी। पीड़ितः का अर्थ क्या, पीड़ित हूँ।
पीड़ित, पीड़ितः यानी पीड़ित हूं, या पीड़ित अकेला लिख लीजिए। अब इतना समझ में आ रहा है, हूं का देखेंगे उसमें अर्थ निकल रहा है नहीं निकल रहा है तो अपन अपने हिसाब से कर देंगे। आगंतुम यानी आग, देखिए गम धातु होती है, गम धातु का गच्छ बनता है, ठीक है, लेकिन जब ये तुमुन प्रत्यय लगता है तो मूल धातु में लगता है, तो क्या हो गया, गम से जाना और आगम से आना, तो आगंतुम यानी ये जो माँ था वो हलंत किसमें, ना में परिवर्तित हो गया, क्या बन गया, आगंतुम यानी आने में। इसका अर्थ क्या हो जाएगा, आने में। आगंतुम समर्थ यानी अब इसमें हम नीचे देखेंगे कि असमर्थ, इसमें लिखा है आने में, क्या लिखना है हमें, असमर्थ। आ इसके अंदर छुपा हुआ है, माँ में ही ये जो आ था वो मिल गया, उसको पूरा कर दिया, क्योंकि तुमन प्रत्यय का तुम बचता है, तुम शब्द लगता है और उसी में हमने असमर्थ जोड़ा तो क्या हो गया, ये आ इसमें जुड़ गया, तो तुम और समर्थ, स, ये कहोगे आप आ कहाँ से गायब हो गया, असमर्थ कैसे बनाया आपने, तो हमने ये बता दिया कि ऐसे बन गया, आगंतुम समर्थ यानी आने में असमर्थ हूँ, ठीक है, ये आने में असमर्थ आपने ये लिख लिया। अब क्या कह रहे हैं, दिन द्वय द्वयस्य, दिन द्वयस्य, अब अलग अलग टुकड़े कीजिए तो दिन का अर्थ तो हो गया दिन, कोई अलग नहीं। द्वय का अर्थ क्या हुआ, दो, दो, और स्य का अर्थ हुआ काकी के, रामस्य बालकस्य पढ़ाया है सभी में, फलस्य पुस्तकस्य, तो उन्होंने कहा द्वय दिनस्य यानी दो दिन का। अब ये स्य शब्द क्या बताता है, काकी के का अर्थ निकालता है, कल विभक्ति में बताया था कि, तो इससे क्या अर्थ निकला, काकी के का अर्थ निकला। फिर कहा क्या कहें, अनुग्रह यानी आपसे प्रार्थना कर रहा हूँ, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अनुग्रह, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, इसको प्रार्थना भी कहेंगे हम, ठीक है। हम कहते हैं ना आपसे हाथ जोड़कर प्रार्थना, बहुत ज्यादा विनम्र होकर अनुग्रह कर रहे हैं, मतलब आपसे प्रार्थना कर रहे हैं, ठीक है। भवताम यानी आपका, और ये लिखी है डेट। अब हम इसको पढ़ेंगे और अब इसमें फिल कर लेंगे। अपने पास इनके सब सारे अर्थ मिल गए कि इसका अर्थ महोदया है, यानी महोदय जो भी जिनके लिए लिख रहे हैं उनकी बात करेंगे। फिर हम कहेंगे निवेदनम अस्ति यानी निवेदन है, पीड़ित है, आने में असमर्थ है, दो दिन का प्रार्थना, आपका पीड़ित और आपका, और ये दिनांक, ठीक है, ये हो गया अपने पास। अब कह रहे हैं सेवा में प्रधानाचार्य बताइए क्या लिखेंगे हम यहाँ पे? प्रधानाचार्य अकेला ऐसे ही लिख देंगे सीधा? बोले नहीं, इसमें श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय, महोदया, तो बोले यहाँ पे महोदया शब्द है तो हम उसी को लिखेंगे। यहाँ पे महोदय लिखा होता तो अगर किसके लिए, प्रधानाचार्य महोदय के लिए लिखा होता, यानी किसी हमारे सर होते उनके लिए लिखा होता तो हम महोदय का प्रयोग करते। लेकिन बोले यहाँ पे कोई मैडम हमारी प्रिंसिपल है तो क्या लिखे लिखेंगे आप, महोदया। भाई अपनी तरफ से कुछ अपन को ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, यहाँ पे लिखा हुआ है तो हमें उसी को ही फॉलो कर देना है, ठीक है। अगर ये कंडीशन तब आती जब हमें स्वयं से लिखना होता, तब हम इस चीज को ध्यान, स्वयं से जब पत्र आप लिखेंगे संस्कृत में तब आप क्या करेंगे, तब ये चीज ध्यान रखना है कि आप प्रिंसिपल के लिए लिख रहे हैं या मैडम के लिए लिख रहे हैं, यानी सर के लिए लिख रहे हैं या मैडम के लिए। तो महोदया और महोदया उसमें अंतर आ जाता है। फिर भी क्या कह रहे हैं, फिर यहाँ पे उन्होंने पूरी बात लिख दी, बोले यहाँ पे तो कोई परेशानी नहीं है। बोले ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब हम आगे आ जाएंगे, ठीक है। अब आगे हम आए तो इनको पहले कर देते हैं। देखिए उनका हमने अर्थ आपको समझा दिया ना, अब वहां से हम लेते हैं अपने कीवर्ड्स को उठाएंगे और लिखेंगे। अब ये क्या कह रहे हैं, मान्यवरा या महोदया। महोदय क्या, सविनयम विनय के साथ, की यत का अर्थ होता है कि, सविनय के साथ क्या है, बोले निवेदन है। निवेदन है, अपन ने पढ़ा था, निवेदन है कि अहम, कि मैं शिरो वेदनया, शिर की वेदना से, देखिए नया जैसे हमारा होता है ना बालिकया, यानी बालिका से, से का अर्थ निकलता है के द्वारा, यानी शिरोवेदनाया, वेद शब्द होता है किसके लिए, वेदना, वेदना शब्द होती है दुख या बीमारी के लिए, तो उन्होंने कहा शिरो यानी शिर की वेदनाया, वेदना से। तो पहले हम कहेंगे इसमें हम क्या लिखें, बोले सविनय निवेदन है। बोले हम हिंदी में भी तो करते आते हैं कि सब महोदय सविनय निवेदन है, तब फिर आगे बढ़ते हैं कि मुझे ऐसा ऐसा हो रहा है। तो पहला शब्द हमारा आ जाएगा निवेदनम अस्ति। क्या आ जाएगा हमारा, यहाँ लिखेंगे हम निवेदनम अस्ति, निवेदनम अस्ति। थोड़ा छोटा लिख देते हैं जिससे समझ में आ जाएगा। निवेदनम अस्ति, निवेदन है कि, यत का अर्थ क्या होता है कि जो छोटी की मात्रा हम बीच में लगाते हैं दूसरे नए बात को बोलने के लिए, जब हम की शब्द लगा देते हैं उसका अर्थ होता है यत। सविनयम निवेदनम अस्ति यत अहम शिरोवेदनया अस्ति। शिरोवेदना से क्या है, बोले मैं पीड़ित हूं। देखिए लिखा था यहाँ पे पीड़ित हूं, पीड़ितः, अस्मि का अर्थ हूं लिखा ही है उसमें, तो हमें क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, अब क्या? पीड़ितः। अब हमें सिर्फ इसके हिसाब से लिखना है, यहाँ पे पीड़ित लिखना है तो हमें पीड़ितः लिख देना है, ठीक है। जो यहाँ पे होगा उसी को हम उठा के लिखेंगे, अपनी तरफ से अपन को कुछ नहीं करना है। फिर क्या कह रहे हैं, अत अस्माक, अस्मात् कारणात्, अस्मात्, देखिए अब आप कहेंगे कि एत आ गया, अस्मात् कहाँ दिख रहा है इसमें, तो जो एत हो गया ता हलंत होता है, आ इसमें जुड़ता है तो ता पूरा हो गया। तो इसका हम देखिए कोई भी शब्द का अगर अर्थ लगाना है तो उसको अलग-अलग तोड़ लीजिए। इसमें तीन चीजों, ती, तीन चीजें मिली हुई हैं कि एत, फिर लिखा है अस्मात्, फिर लिखा है कारणात्, ठीक है। इस इत का अर्थ हो गया इस, और ये ता में हलंत था ये जुड़ा तो हमारा हो गया एतस्मात्, इस कारण से, एत अस्मात् इस कारण से, कारणात् आत शब्द आ गया जिसका अर्थ निकल आया, निकला क्या, कौन सा से, पंचमी विभक्ति का निकला है, कारणात् कारण से। इस कारण से, अब वो क्या कह रहा है, इस कारण से मैं क्या नहीं कर सकता, अद्य यानी आज, विद्यालयम विद्यालय में, अस्मि हूँ, क्या करने में अस्मि हूँ, बोले क्या होने में, बोले आगंतुम असमर्थ, क्या हो जाएगा, आने में असमर्थ हूँ। यही कहते हैं हम कि आज विद्यालय में, विद्यालयम यानी विद्यालय में क्या, आगंतुम असमर्थ, आगंतुम, आगंतुम असमर्थ, एत अस्मात् कारणात् इस कारण से, अद्य आज विद्यालय में आगंतुम असमर्थः अस्मि आने में असमर्थ हूँ। अतः इसलिए प्रार्थने प्रार्थना करता हूँ, यत कि कितने अवकाश प्रदाय, अवकाश दे कि तो फिर कितने दिन का, बोले कह रहे हैं दिन द्वयस्य, कितने दिन का दे दीजिए, इसलिए अतः प्रार्थना करता हूं कि दिन, दिन द्वयस्य यानी दो दिन का अवकाश प्रदाय, प्रदान करने की क्या करें, बोले यहाँ कह, पे कह रहे हैं वो कि यहाँ पे कह रहे हैं कि अनुग्रह, अनुग्रह करें, क्या करें, अनुग्रह, ठीक है। मुझे क्या कर दें, बोले कह रहे हैं कि दो दिन का अवकाश प्रदान करके अनुग्रह करें, ठीक है। मैं प्रार्थना कर रहा हूं कि मुझे प्रदान करें, तो बोले अनुग्रहम, कुर्वन्तु भवन्तः, आप मुझे अतः प्रार्थने, अतः प्रार्थना करता हूँ कि दो दिन का अवकाश प्रदान करके अनुग्रह कुर्वन्तु भवन्तः, आप मुझे अनुग्रहित करें। ठीक है, यानी मैं ग्रहण करूंगा तो मैं आपका आभारी हो जाऊंगा, यही कहते हैं। तो अनुग्रह शब्द हम उसी के लिए प्रयोग करेंगे। ठीक है, अब कह रहे हैं धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं। फिर कह रहे हैं विनीतः शिष्यः, विनीत यानी विनय करने वाला, आपके सामने विनम्रता से रहने वाला शिष्य, तो आपका शब्द हम पहले लगाएंगे। तो कह रहे हैं यहाँ पे हमारे पास पहले भी दिया हुआ है, उन्होंने लिखा है यहाँ पे भवताम, यानी भवताम का अर्थ क्या हुआ, आपका। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, बोले भवताम यानी आपका विनीत शिष्य, आपका विनीत शिष्य नरेंद्र, कक्षा 10, और ये हो गया। अब दिनांक अगर यहाँ पे उन्होंने इधर दी हुई है अपनी दिनांक, यहाँ पे ये दी हुई है, तो बस आप दिनांक यहाँ पे लिख दीजिए कि 15 मार्च 2021, बस हो गया। कोई बड़ी उसमें कठिनाई की बात नहीं है, बहुत सरल है, खुद से कुछ अपना ज़्यादा कुछ लिखना नहीं है, सिर्फ हमें जब अगर करना है, इनको पूर्ण करना है, तो हमें क्या करना है, हमें पहले अपने, आपने जैसे हिंदी और इंग्लिश के अपने जैसे लेटर और एप्लीकेशन पढ़े हुए हैं, पहले तो पूरी बात आप माइंड अपना वहाँ से सेट कर लीजिए, क्योंकि ये आप लिखते हुए चले आ रहे हैं, आपको पता है। सबसे पहले क्या आप उनका नाम लिखते हैं जिसके लिए आप पत्र लिख रहे हैं, फिर उसके बाद आप विषय लिखते हैं, फिर उसके बाद आप लिखते हैं कि महोदय या सर या मैडम लिखते हैं, फिर आप क्या लिखते हैं, respectfully I beg to say that, यानी सविनय निवेदन करता हूँ कि, फिर आप अपनी समस्या बताओगे कि मुझे ऐसा हो रहा है या आवश्यक कार्य, भाई रोग नहीं होता उसमें कहते कि मैं आ, मुझे कुछ आवश्यक कार्यम अस्ति अतः अहम अद्य विद्यालयम आगंतुम असमर्थ भवता, आज मैं विद्यालय में आने में असमर्थ हूँ। तो फिर क्या कहेंगे, अतः एक दिन का अवकाश दे दो, तो दो दिन का अवकाश दे दीजिए। तो हम वो सब लिख के नीचे क्या लिख देंगे, अपना धन्यवाद, और फिर इसके बाद लिख देंगे आपका विनीत शिष्य या आपका आज्ञाकारी शिष्य, बस नाम लिख दीजिए, हो गया। ये हमारा औपचारिक पत्र हुआ था। ठीक है, तो अब हम नेक्स्ट Video में थोड़ा एक आध और त-, इसके इसी के औपचारिक पत्र का एक आध और तरीका देख लेंगे कि और भाई कोई दूसरा सब्जेक्ट ही अपन ने इसका लिख दिया, ज्वर पीड़ित भी हो सकता था, ये शिरोवेदना नया लिखा हुआ है, इसमें ज्वर पीड़ित लिखा होता तो हम बता देते। भाई अगर सिर्फ उन्होंने लिखा है कि आप रोग के रुग्ण हैं भाई, मतलब उसमें रुग्ण शब्द लिखा हुआ है, देखिए कैसे देख सकते हैं, रुग्णताया यानी आप रोग से पीड़ित हो, तो भाई उसमें यहाँ पे अपने आप से तो नहीं लिखना है, नहीं भी लिखता तो हो सकता था वहाँ ज्वर पीड़ित लिखा होता। ये चीज़ अगर ये यहाँ पे लिखी होती और इसका उन्होंने खाली स्थान देख दे, दे दिया होता तो हमें ध्यान करना है कि हम मैं किससे पीड़ित हूँ, बोले जो भी बीमारी लिखी है उससे पीड़ित हूँ। फिर उसके बाद अपन को सारी चीज़ें लिखनी है, ठीक है। तो इस प्रकार से पत्र बहुत आसानी से हम कर सकते हैं और पूरे मार्क्स मिल जाते हैं। कुछ भी नहीं है तो जो पाँच दस उसमें शब्द दिए हुए हैं उनको नीचे भर दीजिए। तो नेक्स्ट वीडियो में हम चलते हैं, हम कुछ अपने और एक आध औपचारिक पत्र को और देख लेंगे, फिर उसके बाद थोड़े से अनौपचारिक पत्रों को देख लेंगे। तो हमारे लेटर और एप्लीकेशन यानी पत्र, प्रार्थना पत्र और जो पत्र हैं वो आपके पूरे हो जाएंगे, ठीक है, अवेलेबल करवाया जाता है। तो जैसा कि हमने अभी लास्ट टॉपिक हमने अपना पत्र का शुरू किया और उसमें भी हमने प्रार्थना पत्र शुरू किए। प्रार्थना पत्र का मतलब जो हमने अपने किसके लिए, जैसे प्रधानाचार्य, अपने शिक्षक या प्राचार्य के लिए जब हम कोई पत्र लिखते हैं उनको हम औपचारिक पत्र कहते हैं। क्या कहते हैं? औपचारिक पत्र, जो हमने पहले भी आपको एक्सप्लेन किया था कि औपचारिक और अनौपचारिक पत्र क्या होते हैं। औपचारिक पत्र वैसे होते हैं जो हम अपने प्रधानाचार्य, प्रधानाध्यापक या किसी कार्यालय में जब भेजते हैं या किसी ऑफिस में भेजते हैं तो उसमें हम अपनी क्या करते हैं, किसी समस्या को बताते हैं और उसके बारे में उनको अवगत करवाते हैं और उसको ठीक करने की अपनी प्रार्थना करते हैं। ये हमारे औपचारिक होते हैं। और अनौपचारिक कैसे होते हैं? जो हम अपने व्यावहारिक रूप से अपने माता पिता को, अपने भाई को, मित्र के लिए जिनको हम अपना पत्र लिखते हैं, और उसमें क्या अंतर होता है? बोले ये अंतर होता है कि औपचारिक पत्रों में हम सिर्फ जो मेन चीज़ें हैं, जो ज़रूरी चीज़ें हैं, हम उन्हीं को लिखते हैं। और बोले उनमें क्या लिखते हो? बोले उनमें फालतू की बातें <laughs> नहीं लिखी जाती हैं, उनमें हम अपनी अपनी निजी बातों को भी बताते हैं, हम अपनी स्वयं की बातों को भी बताते हैं। बोले कैसे? जैसे आप माता को लिखोगे तो आप माता को अपनी कुशलता के बारे में भी बताओगे, भाई प्रधानाचार्य को आपकी कुशलता से क्या मतलब है ना, तो उसमें हम ये चीज़ें नहीं करते। हम यहाँ पे जब अनौपचारिक लिखते हैं तो हम अपनी माता या पिता को लिख रहे हैं तो हम उनको सादर प्रणाम भी करेंगे, फिर उसके बाद कहेंगे माता मैं अच्छा हूँ, आप कैसी हो, या मैं अच्छी हूँ, मैं यहाँ पे अच्छे से रह रही हूँ, कुशल से रह रही हूँ, ऐसा सोचती हूँ कि आप भी वहाँ पे कुशल से होगे। और फिर बाद में लिखोगे मेरा छोटा भाई कैसा है, मुझे पत्र में लिख के बताना आप, ये सारी चीज़ें हम बताते हैं, ठीक है भाई। लेकिन अब ये पत्र का थोड़ा सा सिस्टम अब ख़त्म होता जा रहा है, हमारे व्हाट्सएप ने और सारी जो एप्लीकेशन है इनका ले लिया है। लेकिन फिर भी अगर आप किसी से हाय हेलो भी करते हो तो भाई यही चीज़ें तो होती हैं। अगर आप अपने प्रिंसिपल से बात कर रहे हो तो ये तो चीज़ें नहीं बताओगे आप, है ना, ऑब्वियसली बात है। तो वही चीज़ यहाँ पे संस्कृत में भी हमें सीखना है। तो औपचारिक पत्र हम में क्या लिखेंगे और अनौपचारिक में क्या लिखेंगे। तो लास्ट वीडियो में भी हमने ये चीज़ आपको बताई थी कि पहले हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं ना कि एप्लीकेशन की बॉडी, यानी हम अपनी प्रार्थना पत्र के क्या देखेंगे, पहले रूपरेखा को समझेंगे कि भाई औपचारिक पत्र जो होंगे उनमें कैसे, क्या उसका फॉर्मेट रहेगा, क्या उसका तरीका रहेगा लिखने का। तो बोले क्या होता है कि पहले हम बताते हैं सेवायाम, यानी सेवा में। सबसे पहले प्रश्न को पढ़िए कि शुल्क क्षमापनार्थ प्रधानाचार्य प्रतिपत्रम, यानी शुल्क क्षमा की प्रार्थना करने के लिए। शुल्क यानी आपकी जो फीस है उसको क्षमा यानी उसको क्या करना है, माफ करने के लिए, यानी उसको आप हटा दीजिए, शुल्क माफ कर दीजिए मेरी, ठीक है, यानी मेरी जो फीस है वो मेरी ना लगे उसके लिए। तो क्या कह रहे हैं, प्रधानाचार्य के लिए पत्र लिखिए। तो उन्होंने कहा ठीक है लिख देंगे, क्या दिक्कत है, लिख, अपनी समस्या तो बताना चाहिए ना भाई, कोई समस्या है तो आप अपने प्रधानाचार्य को अवगत कराएंगे, फिर उसके बाद हम अपनी चीज़ें लिखेंगे। तो सबसे पहले लिखने के हम क्या करते हैं, आप एक माइंड में, अपने दिमाग में ये चीज़ आप रखिए कि हमें शुल्क क्षमा करने के लिए हमें क्या करना है, अपने प्रिंसिपल को, अपने प्रधानाचार्य को क्या लिखना है, पत्र लिखना है। तो उसमें पत्र का सबसे पहला भाग क्या होता है कि हम उसमें क्या लिखते हैं, अपना पहले लिखते हैं सेवा में। किसकी सेवा में हम पत्र लिख रहे हैं, जो हम इंग्लिश में टू लिखते हैं ना, और हिंदी में लिखते हैं हम प्रति। फिर उसके बाद यहाँ पे लिखना शुरू करते हैं श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय या श्रीमान प्राचार्य महोदय, श्रीमान श्रीमती प्राचार्य महोदया, जो सब चीज़ें लिखते हैं। लेकिन पहले, सबसे पहले हम एक सम्मान सूचक लिखते हैं कि सेवा में किसके प्रति आप लिख रहे हो, तो सेवा में, सेवायाम, याम शब्द लग गया सेवा में, क्यों लग गया, बोले सप्तमी विभक्ति का अर्थ निकल रहा है इससे। सप्तमी विभक्ति का अर्थ किससे निकलता है, मैं और पर या शब्द आते हैं, तो वो कह रहे हैं सेवा याम, सेवा मैं, याम शब्द उसमें मैं का अर्थ लेके आ गया। फिर कह रहे हैं प्रधानाचार्य महोदया, प्रधानाचार्य महोदया केंद्रीय विद्यालय, और उनका नाम हो गया, ठीक है। फिर उन्होंने कहा कि विषय, पहले हम भाई किसके लिए लिख रहे हैं पत्र, बोले प्रिंसिपल के लिए। कौन से स्कूल के, स्कूल का नाम, बोले कहाँ है वो, उसका नाम पता लिख दीजिए, उसका एड्रेस लिख दीजिए, हो गया। जब ये चीज़ें हमारी पूरी हो जाएं यहाँ से यहाँ तक, देखिए अभी आप, हम एक और जो चीज़ बार बार आपको बता रहे हैं कि ये चीज़ें क्यों ध्यान में रखना ज़रूरी है। आप कहोगे कि मैम यहाँ से तो हमें मिल ही जाएगा ना, तो हम ये चीज़ें क्यों ध्यान रखें। इसलिए ध्यान रखिए कि आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि कौन सी चीज़ कहाँ व्यवस्थित करनी है हमें, है ना। अभी संस्कृत को पहले हम जब इनको समझ लेंगे तब हमें पता चलेगा ना कि यहाँ पे भाई ये शब्द आना चाहिए था। मैम ने ये चीज़ बताई है कि यहाँ ये वाली शुरुआत करेंगे तो इधर ये चीज़ आनी चाहिए कि पहले जिसके लिए पहले हम सेवा में शब्द लिखेंगे, फिर उसके बाद लिखेंगे प्रधानाचार्य महोदय, यानी जिसके लिए लिख रहे हैं। फिर हमारा प्रधानाचार्य कहाँ के हैं, बोले केंद्रीय विद्यालय के। केंद्रीय विद्यालय कहाँ का, बोले आर के पुरम सेक्टर चतुर्थ, चौथा सेक्टर है नवदेहली। और बोले यहाँ ये इसका पता है और वो भी कहाँ पर स्थित है? बोले नई दिल्ली में है, नव दिल्ली में। तो ये तो हो गया उसका एड्रेस जिनके लिए हम लिख रहे हैं। फिर इसके बाद हमारा आता है विषय। फिर हम विषय बताते हैं कि हमारा विषय क्या होना चाहिए। बोले हम किस विषय के लिए लिख रहे हैं, तो कह रहे हैं कि शुल्क क्षमा के लिए लिख रहे हैं, शुल्क क्षमा के लिए हम प्रार्थना पत्र लिख रहे हैं। ठीक है, अब आगे क्या कहेंगे हम, फिर हम अपनी बात शुरू करते हैं। कैसे शुरू करते हैं कि पहले बात शुरू करने के पहले हम कोई सम्मान सूचक शब्द लिखते हैं, महोदय, श्रीमान। इंग्लिश में भी आपने देखा होगा ना, तो लिखते हैं आप सर, या फिर लिखते हैं मैडम, लिखते हैं ना सर मैडम। फिर क्या लिखते हैं, respectfully I beg to say that, ये लिखते हैं respectfully I beg to say that, to say that. और फिर इसके बाद अपनी बात शुरू करते हैं। तो वही संस्कृत में भी हमें करना है कि पहले हम लिखेंगे सर या मैडम, तो मान्यवरः या महोदयाः, ठीक है। फिर इसके बाद क्या कहेंगे हम, सविनयम, विनय के साथ, वही है ना रिस्पेक्टफुली, तो सविनयम निवेदनम अस्ति, निवेदन करता हूँ कि अहम, कि मैं, यहाँ पे जो भी आएगा कि मैं विद्यालय दशम कक्षायाः सवर्गस, तो अहम मैं, हम क्या कहेंगे, मैं आपके विद्यालय का, यही शब्द कहते हैं आपके, मैं आपके विद्यालय के दसवीं कक्षा का छात्र हूँ। आप अवगत करवाना, पहले आप ये बताएंगे ना कि भाई मैं कौन हूँ। आप अपने प्रधानाचार्य को पत्र लिख रहे हैं तो आप सविनय के साथ मैं अपनी बात शुरू करने के पहले आप उन्हें ये बताओगे कि आप हो कौन, है ना। तो वो क्या कहेंगे, सविनयम, सविनयम निवेदनम अस्ति, सविनय के साथ निवेदन करता हूँ कि मैं आपके विद्यालय का, आपके विद्यालय का इस कक्षा का छात्र हूँ। ठीक है। फिर क्या कहते हैं कि दसम कक्षा है सवर्गस्य छात्रम अस्ति, मम पिता मेरे पिता एक द्वारपाल अस्ति। अब यहाँ पे क्या आएगा हम बताएंगे अपन उसी में से पर, मेरे पिता एकस्मिन एक द्वारपालः अस्ति, एक द्वारपाल है। ठीक है। तस्य उनकी, यानी तस्य उनकी, उन शब्द में काकी की का अर्थ लग, उनकी, अब क्या चीज नहीं है बताएंगे, उनकी हम कहेंगे उनका वेतन या उनकी वेतन द्विसहस्त्र सहस्त्रयुप का मात्रम, यानी द्वे यानी दो, सहस्त्र हजार, सहस्त्र का अर्थ क्या होता है हजार, और यहाँ कहते हैं रुप्यकम, रुप्यकम मात्रम, यानी दो हजार रुपए मात्र अस्ति। तो दो हजार रुपए मात्र क्या है, उनकी वेतन होगा, है ना, उनकी क्या, उनकी सैलरी होगी, उनका वेतन होगा कि उनका वेतन द्विसहस्त्र सहस्त्र रूपकाणी, रूप्यकाणी, देखिए सहस्त्र रा में फिर वही रा में प रुपये का, रुपया शब्द होता है, किसके लिए करते हैं, रुपये के लिए, रुपया या रुपये के लिए हम शब्द करते हैं रुपयक, रूप्यकाणि, रूप्यक, फिर रूप्यकम, फिर रूपके, रूप्यकाणि। एक होता है तो रूप्यकम कहते हैं, वही वही नपुंसकलिंग शब्द है, वही बहुत सारे हो जाते हैं तो रूप्यकाणि हो जाता है। तो क्या कह रहे हैं, रूप्यकम मात्रम, यानी द्विसहस्त्र रुपये उनके क्या है, मात्र वेतन है। अस्ति अस्माकम कुटुंबे, हमारे कुटुंब का, अब क्या करना है, अब वो अपने कुटुंब के बारे में पहले उन्होंने कहा था मेरे पिताजी क्या है, एक द्वारपाल है। फिर उन्होंने कहा कि उनकी वेतन इतनी है। और अस्माकम कुटुंबे, हमारे कुटुंब में, कुटुंबे, देखिए मात्रा कौन सी आई, एक ही मात्रा, सप्तमी का मैं का अर्थ निकल आया कि अस्माकम यानी मेरे, हमारे कुटुंब में, हमारे परिवार में पंच, पांच, अब कौन है, सदस्य हुई होंगे, सदस्य संति यानी हैं। अनेन वेतनेन, इस वेतन से, अनेन यानी इस वेतनेन, वेतन से, नेन, एन शब्द आया है तृतीया विभक्ति का, इसका अर्थ से में निकलेगा कि इस वेतन से कुटुंब का, स्य लग दिया, स्य लग गया तो उसका अर्थ निकल गया क्या, कुटुंबस्य, कुटुंब का क्या करना, कठिन्येन, कठिन भवती है, कठिन्येन कठिन से हो रहा है, क्या हो रहा है, निर्वाह हो रहा है या जीवन यापन हो रहा है, या फिर हमारा जो कुटुंब का, इस वेतन से हमारे कुटुंब का जीवन निर्वाह कैसा हो रहा है, कठिन हो रहा है, जीवन यापन कठिन से होता है, कठिन से होता है, कठिनाई से होता है, बड़ी आसानी से नहीं चलता है, बहुत अच्छे से नहीं चल रहा है, बोले कठिनता से चल रहा है। अतः, अतः आपसे प्रार्थना, अब किससे कहेंगे ना कि आपसे प्रार्थना है कि आशा से यत, यानी आ, इसी आशा से आपसे प्रार्थना करता हूँ कि मदीयाम मेरी इमा, इस प्रार्थना को क्या करिए, शुल्क क्षमापन द्वारा, यानी शुल्क क्षमा के द्वारा माम मेरी, मुझे अनुग्रहित करें, मुझे क्या करें, मेरी, मेरी जो क्षमा प्रार्थना है, जो शुल्क क्षमा की प्रार्थना है उसको स्वीकार करें। फिर हम कहेंगे धन्यवाद और फिर लिख देंगे आपका विनीत कौन, शिष्य होगा, मित्र होगा, बोले प्रार्थना, प्रधानाचार्य को लिख रहे हैं या प्राचार्य को लिख रहे हैं तो यहाँ पे शिष्य ही होगा, शिक्षक को लिख रहे होते तो भी शिष्य या छात्र ही होगा। तो अब हमारे पास कीवर्ड्स दिए हुए हैं, मंजूषा में शब्द दिए हुए हैं, अपन को अपने आप से नहीं लिखना है, अपन अपने आप से भी लिख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें, लेकिन दिए हुए हैं तो अपन उन्हीं में से उठा के लिख देंगे। आपका विनीत शिष्य, और फिर हम अपने नाम लिखेंगे, कक्षा लिखेंगे, वर्ग आपका जो होगा वो लिखेंगे और दिनांक लिखेंगे। इस तरह से आप अपना कौन सा ये शुल्क क्षमा का भी पत्र अगर आता है तो उसको आप लिख सकते हो। तो यहाँ से हम शुरू करेंगे कि सेवायाम सेवायाम। अब हमने पूरा पत्र पढ़ लिया, समझ में आ गया कि हमें क्या लिखना है।
शुल्क क्षमा के लिए क्या बताना है कि हमारे पिताजी इस विभाग में नौकरी करते हैं या फिर मतलब किसी भी पोस्ट का जिस पोस्ट पे है उसको बता दिया, फिर कह दिया कि उनकी वेतन इतना है। यहाँ पे आप जैसे जैसे उसको पढ़ेंगे आपको ये समझ में आ जाएगा कि भाई ये क्या बताना। शुल्क क्षमा के लिए हमें अपनी परिस्थिति को बताना पड़ेगा कि हमारी परिस्थिति ठीक नहीं है क्योंकि हमारे पिता की वेतन कम है, उससे जीवन निर्वाह मुश्किल कठिनता से होता है, इसलिए आप मेरी शुल्क को माफ़ कर दें। ऐसा ही हम पत्र लिखते हैं शुल्क क्षमा के लिए। तो क्या, तो अब हम क्या करेंगे, अब इनको पढ़ लेंगे, इनके अर्थ लिख लेंगे। हमने आपको बताया कि ये जो भी पत्र होता है, पत्र को करने के पहले आप इनके अर्थ समझ लीजिए कि निवेदन तो हमें पता ही है कि निवेदन करना, सविनयम विनय के साथ, भवतः आपका, छात्र ठीक है, विद्यालय विद्यालय में, मासिक वेतनम मासिक वेतन महीने का वेतन, सदस्य यानी सदस्य, निर्वाह यानी जीवन यापन, शुल्क क्षमाप क्षमापनार्थम यानी शुल्क क्षमा की प्रार्थना, स्वीकृत यानी स्वीकार करके, उपकारिष्यन्ति उपकार, देखिए उपकारिष्यन्ति उपकार करेंगे, शिष्य यानी शिष्य आपका। अब हम आराम से, हमें जब ये चीज़ें हमने पहले जब पत्र पढ़ लिया तो ये चीज़ें अब हमें पता चल गई कि कहाँ हमें लिखना है। तो क्या कह रहे हैं, विषय में सबसे पहले खाली स्थान है तो उसमें हम क्या देखेंगे, शुल्क क्षमापनार्थम, शुल्क क्षमा प्रार्थना के लिए क्या कर रहे हैं आप, उनसे निवेदन कर रहे हैं। तो पहला शब्द हमारा निवेदन हम ले लेंगे, तो यहाँ हम लिख देंगे निवेदनम, क्योंकि विषय में हम निवेदन कहते हैं ना कि कहते हैं कि शुल्क क्षमा के लिए प्रार्थना पत्र, तो यहाँ पे हमने क्या दिया, निवेदनम, ठीक है, निवेदनम हो गया। अब इसके बाद कहेंगे, अब आगे का देखेंगे कि क्या इसमें नहीं लिखा हुआ है। बोले यहाँ नहीं लिखा हुआ है, मान्यवर महोदया निवेदनम अस्ति, निवेदन है। कैसे निवेदन है, बोले सविनयम, विनय के साथ, सविनयम। तो यहाँ पे देखो है अपने पास, बोले हाँ लिखा है, सविनयम शब्द लिखा है, सविनयम। फिर इसके बाद क्या लिखा है इन्होंने, भवतः लिखा हुआ है, छात्र लिखा हुआ है। तो अब अपन देखते हैं इसमें क्या क्या आ सकता है। निवेदनम अस्ति, निवेदन है कि अहम, मैं विद्यालय में, विद्यालय में दशम कक्षा का छात्र हूँ, ठीक है, लेकिन मैं किसके विद्यालय में, बोले आप, आपके। तो हम क्या कहेंगे यहाँ पे, हम लिखेंगे यहाँ पे भवतः यानी आपके, क्या हो जाएगा यहाँ पे, भवतः यानी आपके विद्यालय में दशम कक्षा सवर्गस्य का कौन हूँ, बोले छात्र।
छात्रः अस्ति। मम पिता, मेरे पिता कौन है? यहाँ पे अस्मि, हाँ ठीक है। मम पिता एकस्मिन, मेरे पिता एक, बोले द्वारपाल अस्ति, द्वारपाल हैं। तो बोले कहाँ के? बोले विद्यालय। उनने कहा द्वारपाल है, लेकिन कहाँ के हैं? बोले विद्यालय में। एक विद्यालय में मेरे पिता कौन है? बोले मम पिता, मेरे पिता एक विद्यालय में द्वारपाल हैं। कहाँ के हैं ये भी तो बताना जरूर। कार्यालय लिखा होता तो हम लिख देते कार्यालय के द्वारपाल हैं, या कार्यालय में जो भी है उनके हिसाब से हम लिखते। तो उन्होंने द्वारपाल कहा है तो बोले कहाँ के द्वारपाल हैं? बोले अपने विद्यालय, विद्यालय में। एकस्मिन, कोई एक, इसी में नहीं, किसी एक विद्यालय में, विद्यालये द्वारपालः अस्ति। अब कहेंगे तस्य, उनकी द्विसहस्त्र रूप्यकमात्रम, यानी दो हजार रुपए मात्र है। क्या है? बोले मासिक वेतनस्य। हमने पढ़ा था उसमें क्या लिखा था? मासिक वेतनम, उनकी मा, उनकी मासिक वेतन, महीने का वेतन। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे? मासिक वेतनम, उनका महीने का वेतन कितना है? द्विसहस्त्र रूप्यक मात्रम, दो हजार रुपए मात्र है। अस्माकम कुटुंबे, हमारे कुटुंब में पंच, पांच कौन है? बोले सदस्याः, सदस्याः सन्ति। बोले वहां पे लिखा हुआ है? बोले हाँ लिखा हुआ है, ये लिखा है सदस्या। ठीक है। अब उसके बाद में वो क्या कह रहे हैं? अनेन वेतनेन, इस वेतन से, कुटुंब से, कुटुंब का, देखिए यहाँ पे आप अगर विभक्तियां देखते जाओगे तो आपको उसका अर्थ मिलता जाएगा। अनेन यानी इस, वेतनेन वेतन से, कुटुंब से कुटुंब का क्या हो रहा है? काठिन्येन, कठिनता से हो रहा है। क्या कठिनता से हो रहा है? बोले निर्वाह, निर्वाह, देखिए लिखा हुआ है निर्वाह, अतः निर्वाह होता है। अतः अब क्या कह रहे हैं? अतः प्रार्थये, बोले किससे प्रार्थना करना है? तो वो कह रहे हैं अतः शुल्क क्षमापनार्थ प्रार्थना, इसलिए मेरी क्या करो आप? शुल्क क्षमा, क्या कह रहे हैं? शुल्क क्षमापनार्थ प्रार्थये, इसलिए आपसे शुल्क क्षमा की प्रार्थना है। आशा से यत मदीयाम, आशा है कि मदीयाम मेरी, मेरी इमा इस प्रार्थना का क्या करेंगे आप? क्या करेंगे आप? बोले स्वीकृत्य, स्वीकार करेंगे। स्वीकार करके, बोले स्वीकार करके क्या करेंगे? तो यहाँ हम लिख देंगे क्या? स्वीकृत्य, स्वीकृत्य स्वीकार करके शुल्क क्षमापन द्वारा, शुल्क क्षमापन द्वारा, शुल्क क्षमा करने के द्वारा मुझे क्या करेंगे आप? बोले मुझे आप उपकारिष्यन्ति, मुझ पर उपकार करेंगे। क्या आ जाएगा हमारा? उपकारिष्यन्ति। श्रीमंतः, आप मुझको पर उपकार करेंगे। तो अब हमारा लास्ट में यहाँ पे ये सब हो गया, धन्यवाद हो गया। अब लिखा भवताम विनीतः और यहाँ पे लिखा है शिष्य, तो मेरा क्या कहेंगे, आपका विनीत, आपका विनीत शिष्य। छात्र भी हो सकता था, शिष्य भी लिख सकते हैं। जो वहां पे आपको दिया होगा वर्ड, आप वो जो शब्द दिया होगा उसी को आप लिख देंगे। भवताम आपका विनीत शिष्य, और नाम लिख दीजिए, वर्ग जो भी हो, का खा गा घा अगर उसमें दिया हो तो लिख दीजिए, दिनांक हो अभी दिनांक लिख दीजिए, बस हो गया। बोले ये हमारा पत्र हो गया। कोई कठिनाई नहीं है इसको करने में, बहुत आसान है। पत्र कितना अपने आप से तो ज़्यादा कुछ करना नहीं है उसमें, सिर्फ उसके, हाँ इतना ज़रूर करना है कि अपन को अर्थ लगा लेना है। पहले पहले उसको पढ़ लीजिए, किसको, जो हमारा प्रार्थना पत्र है उसको पढ़ लीजिए, और फिर उसके बाद जो हमारी मंजूषा दी हुई है उसके अर्थों को समझ लीजिए। ठीक है, आपने एक बार इनके अर्थों को समझ लिया तो यहाँ पहले रूपरेखा देखिएगा कि कह क्या रहे हैं उसमें। जब उसको आप समझ लेंगे, बोले हाँ ठीक है, इसमें बता, सबसे पहले हमारा प्रश्न होता है, प्रश्न को समझना है सबसे पहले हमें कि ये सर, ये किस विषय के लिए बोले ये पत्र लिख रहे हैं। उसको समझने के बाद फिर हमें पता चल जाएगा औपचारिक लिख रहे हैं तो किसके लिए लिख रहे हैं, बोले हमारे प्रधानाचार्य या प्राचार्य के लिए लिख रहे हैं। तो उसमें मैं कैसे लिखना है, बोले उनका नाम होना चाहिए, फिर हमारा उसका कहाँ के हैं, बोले वो स्कूल का लिखो, जहाँ पर वो स्कूल है उसका पता लिख दो। बोले ये सब हो जाए फिर क्या लिखो, फिर विषय पे आ जाओ। विषय के बाद अपनी बात कहना शुरू के पहले हम क्या कहेंगे, हम अपने सर या मैडम जो लिखते हैं सम्मान सूचक शब्द लिखते हैं, वैसे ही हम वहाँ लिखेंगे महोदया या मान्यवरः। उसके बाद अपनी बात कहेंगे, वो भी पहले शुरुआत किससे करेंगे, सविनय से करेंगे कि सवि सविनयम निवेदनम अस्ति, यानी सविनय निवेदन है कि, तो यत शब्द आ जाता है, यत भी बीच में अगर वो गायब कर दें और यत लिख दें तो हम ध्यान करना कि सविनय निवेदन है कि, तो की शब्द हमें कहाँ लगाना है, बस। तो ऐसे वो बीच बीच में से शब्द हटा देंगे और आपको लिखने के लिए दे देंगे। तो जब आपको मंजूषा के शब्दों का अर्थ पता हो जाएगा, आप उनका, हम ये नहीं कह रहे कि आप बिल्कुल पर्टिकुलर बिल्कुल ध्यान करके लिख लीजिए, देखिए लिख सकते हैं क्योंकि विभक्तियां आप उनको पता है तो अपन लिख सकते हैं। नहीं भी आ रही है तो उसके पीछे के प्रत्ययों को छोड़ दो, मूल शब्द का अर्थ देख लो कि अवकाश लिखा है तो अवकाश का अर्थ है छुट्टी की बात हो रही है, शुल्क क्षमा लिखा है तो इसका अर्थ है शुल्क माफ करना है। तो ऐसे छोटी छोटी निवेदन कर रहे हैं तो इसमें क्या निवेदन करेंगे, प्रार्थना करेंगे, तो जहां हमारा सेंटेंस में निवेदन शब्द आएगा उसको हम चुनकर लिख देंगे। जहां हमें पता है कि यहाँ पे कह रहे हैं कि मैं आपके विद्यालय का हूँ, कौन हूँ, तो बोले छात्र हूँ, ठीक है, तो बहुत आसान है, आराम से कर सकते हैं। तो ये हमने दो आपको औपचारिक पत्रों के रूप बता दिए। अब इसके बाद हम अपने अनौपचारिक पत्रों की तरफ बढ़ेंगे कि जैसे हम अपनी बहन, अपने भाई, अपनी माता-पिता के लिए लिखते हैं, तो नेक्स्ट वीडियो से हम अब उनको शुरू करेंगे और उनको दो चार प्रकार के उनको देख के, तो जिससे आपको किसी भी करवाया जाता है। तो जैसा कि हमने आपको बताया था कि हम व्याकरण में अब हम अपना एक नया टॉपिक शुरू करने वाले हैं, वो है पत्र। और पत्र जो होते हैं वो आपके दो प्रकार के आते हैं, ठीक है। हमारे संस्कृत में भी जैसे आप अपने हिंदी में प्रार्थना पत्र पढ़ते हैं और एक पत्र पढ़ते हैं, दो तरह के पढ़ते हैं। देखिए, कहने को तो नाम उनके हम कह देते हैं कि प्रार्थना पत्र और पत्र होता बेसिक क्या है, पत्र होता है, ठीक है, लेटर होता है। अब लेटर क्या है, हम जो अपना पत्र लिखते हैं वो दो तरह से लिखते हैं। एक तो हमें औपचारिक रूप से लिखना पड़ता है, एक अनौपचारिक होता है। अब कहेंगे आप औपचारिक और अनौपचारिक क्या होता है। औपचारिक पत्र वो होते हैं जो हम अपनी साधारण बातें उसमें नहीं लिखते हैं, हम उसमें क्या होते हैं, अपना जो विषय है उसको हम पर्टिकुलर उसको बता देंगे और वो हम अपनी कहाँ पे पहुँचा सकते हैं। भाई कोई हमारी समस्या है तो उसको हमें दूसरों तक पहुंचाना है, लेकिन उसको एक तरीके में लिखेंगे, उसमें हम अपनी कुशलता नहीं बताएंगे, उसमें हम अपना ये नहीं बताएंगे कि हमारी दिनचर्या कैसी चल रही है, हम अच्छे हैं, आप अच्छे हो, ये सारी चीज़ें नहीं आएंगी। व्यवहारिकता कहेंगे, औपचारिक हम उसको कहेंगे कि जिसमें हम अपने किसी हमारा एक समस्या है या कोई हमारा विषय है उसके बारे में हम किसी को अवगत कराएं। अब बोले किसको अवगत कराएं, तो बोले जैसे हम विद्यालय में पढ़ते हैं और हमें अपने शिक्षक को या अपने प्रधान अध्यापक को कोई बात कहनी है, तो जो वो हम पत्र लिखेंगे अपने प्रधान अध्यापक को या अपने शिक्षक को या फिर किसी ऑफिस में, सबसे ध्यान रखिएगा कार्यालय में भेजने वाले, किसी भी ऑफिस में भेजे जाने वाले जो भी अपने पत्र होते हैं वो औपचारिक पत्र होते हैं, ठीक है। और अनौपचारिक उसी की जगह पर कौन से होते हैं, जैसे हम अपनी, हम कहीं बाहर रहते हैं तो हम अपने पिता को पत्र भेज रहे हैं, हम अपनी माता को पत्र भेज रहे हैं, हम अपने भाई, भाई के लिए पत्र लिखते हैं, हम अपनी बहन के लिए पत्र लिखते हैं, हम अपने मित्र के लिए पत्र लिखते हैं, तो ये पत्र हमारे अनौपचारिक में हो जाते हैं, ठीक है। जिनके अगर कुछ भाग देखे जाए तो उनके देखिए, पहले तो अभी क्या होता था कि जब हम लोग पत्र लिखते थे, जब हम अपनी टाइम का बात की बात बताएं कि जब हम लोगों को संस्कृत में पत्र लिखने के लिए आते थे तो हमें पूरा जिस प्रकार से हमें हिंदी में पूरा लिखना पड़ता है उसी प्रकार से हमें संस्कृत में पूरा लिखना होता है। लेकिन अब आपके लिए देखिए उन्होंने बहुत आसान कर दिया, CBSE पैटर्न कितना आसान कर दिया कि उन्होंने क्या कर दिया कि पत्र पूरा वो पूरा सजा के दे देंगे आपको, <laughs> ठीक है, और उसमें से छोटे-छोटे से शब्दों को गायब कर देंगे, और वो शब्द गायब भी नहीं करेंगे, उनको भी यहाँ पे कीवर्ड्स के रूप में यहाँ पे दे देंगे आपको, मंजूषा में लिख देंगे यहाँ पे मंजूषा, और कह देंगे बेटा बस इतना कर लो कि इसमें से मंजूषा में से शब्द देख लो और उनको पत्र में लिख दो और पूरे मार्क्स ले जाओ।
बताओ इतनी बड़ी चीज़ कहाँ मिल सकती है ना, आपको पूरा ना सेंटेंस लिखने हैं ना वाक्य लिखने हैं, सिर्फ वो शब्द जो, और वो भी अपने मन से नहीं लिखने, वो शब्द जो ऊपर लिखे हैं उनमें से देख के आपको यहाँ पे पूरे कर देने हैं। तो बताओ इतनी सरल सी बात है, इतनी जल्दी कर सकते हैं। तो कहेंगे मैम थोड़ी सी तो परेशानी आ सकती है, तो परेशानी आ सकती तो इसीलिए तो हम समझा रहे हैं आपको कि क्या करना है, ठीक है। तो देखिए अपन एक पहले अपन उसका पत्र का रूप देख लेते हैं कि कैसा होता है। तो पहले अपन चलते हैं औपचारिक पत्र पर, ठीक है। औपचारिक पत्र में एक जैसे आया कि क्या कह रहे हैं, रुग्णताया, रुग्ण का अर्थ होता है रोग, रुग्णताया क्या होता है यानी रोग से कारणात्, रोग के कारण से अवकाश प्राप्त, अवकाश प्राप्त करने के लिए प्रधानाचार्य, देखो प्राप्त प्राप्त करने के लिए, देखिए वही चतुर्थी विभक्ति आ गई। अभी हम जो विभक्तियां समझा रहे थे अब उनसे अर्थ आप तुरंत लगा सकते हो। विभक्तियां हम क्यों समझा रहे थे आपको, क्यों उनके अर्थ बार बार बता रहे थे, इसलिए कि संस्कृत अगर हमें पढ़ना है, हमें हमारे सामने सेंटेंस लिखे हुए हैं, संस्कृत के वाक्य लिखे हुए हैं, उनको हमें पढ़ना है, तो हम जो विभक्ति अगर हमें आती हैं तो हमें क्या होगा, हम विभक्तियों के अनुसार उसका अर्थ लगा सकते हैं कि कहाँ पे के लिए लगाना है, कहाँ पे हमें से लगाना है, है ना। तो लिखा है प्रधानाचार्य प्रति, प्रधानाचार्य के प्रति क्या लिखना है आपको, पत्रम, पत्र लिखिए आप। तो कहते हैं हाँ ठीक है लिख देते हैं पत्र। तो वो कह रहे हैं पत्र लिखना भी नहीं है बेटा, इतना इतनी भी आपको परेशानी नहीं उठानी पड़ेगी। आपको क्या करना है कि हमने ये दिए हुए हैं कीवर्ड्स दिए हुए मंजूषा में, यानी एक आपके पास बॉक्स बना हुआ है, उसमें आपके पास आंसर वाले क्या लिखने हैं, छोटे छोटे से शब्द लिखे हुए हैं, उन्हें देखिए और उसमें भर दीजिए। बोले ठीक है कर सकते हैं ऐसा अपन। तो अब हमेशा याद रखिएगा कि जब पत्र के आगे बढ़े अपन, उसके पहले आप इनके है ना अर्थ देख लीजिएगा, इनके हमें सरल सरल जो आपको समझ में आ रहे हैं, मतलब जितना आप हिंदी से उसको ट्रांसलेट कर सकते हो आप उतने उसके अर्थ लिख लीजिए, ठीक है। अच्छा, पत्र की हम अगर उसके पूरे अंगों को देखें तो पहले देखिए, पहले सबसे पहले अगर प्रधानाचार्य को हम लिख रहे हैं तो हम लिखेंगे सेवा में, तो कह दिया सेवायाम, सप्तमी विभक्ति लग गई सेवायाम। जैसे बालिकायाम, सेवा शब्द आकारांत होता है तो ऐसे ही आकारांत में सप्तमी विभक्ति का रूप आप बालिकायाम होता है, तो ऐसे कहा कह दिया सेवायाम, यानी सेवा में। प्रधानाचार्य, अब हम कहते हैं ना, जैसे हम अपने उस हिंदी में लिखते हैं तो कैसे कहते हैं, श्रीमान प्रधानाचार्य, श्रीमान प्राचार्य महोदय, महोदय शब्द लगाते हैं, महोदया भी लगाते हैं या महोदय लगाते हैं। तो प्रधानाचार्य महोदय पहले हम उसको लिखेंगे, टू द प्रिंसिपल इंग्लिश में भी लिखते हैं। फिर इसके बाद हम अपने स्कूल का नाम लिखते हैं, तो उन्होंने लिखा है केंद्रीय विद्यालय आर के पुरम सेक्टर द्वितीय नवदेहली, और ये यानी उन्होंने ये पहले क्या करेंगे, सेवा में लिखेंगे पहले हम, उसके बाद हम प्रधानाचार्य लिखेंगे, प्रधानाचार्य महोदय, उसके बाद हम अपने स्कूल का नाम लिखेंगे, स्कूल के बाद फिर बताएंगे, उसका पता बता देते हैं। हम नहीं कहते हैं कि ये ये हमारा स्कूल हो गया भोपाल मध्य प्रदेश और ये ठीक है, तो उन्होंने भी यही किया कि पहले केंद्रीय विद्यालय बताया, उसका पता बता दिया और वहां पे ये लिख दिया। ठीक है, ये हमारी क्या हो गई कि उस इस पते पर हम भेज रहे हैं, इनके लिए भेज रहे हैं। ये इसका अर्थ होता है टू। टू का अर्थ होता है कि जिसके लिए आप पत्र भेज रहे हैं उसका पहले आप बताओ। औपचारिक पत्र में सबसे पहले वही होता है, ठीक है, कि जिसके लिए आप भेज रहे हो कि हम किसके लिए भेज रहे हैं कि सेवायाम प्राचार्य महोदय या प्रधानाचार्य महोदय, फिर उसके बाद उस विद्यालय का नाम लिखेंगे कि कहाँ के प्राचार्य, बोले इस विद्यालय के। विद्यालय कहाँ पे, बोले यहाँ पे विद्यालय है। तो ये चीजें पहले हमें लिखनी पड़ती हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आते हैं कि भाई इनको आप पत्र भेज रहे हो तो किस लिए भेज रहे हो, तो फिर बताते हैं हम विषय। किस पर आते हैं हम, विषय पर। फिर विषय में हमें अपनी तरफ से कुछ नहीं लिखना है, बोले उन्होंने बताया है कि इस विषय पे लिखना है, तो आपको किसके लिए लिखना है, आपको रुग्णतया के लिए चाहिए, लेकिन क्या करना है, आपको अवकाश प्राप्त करना है। तो साधारण सी इतनी सी सारी बात तो हम अंदर लिखेंगे। हम क्या लिखेंगे, आप अवकाश प्राप्त है निवेदन, अवकाश प्राप्त प्राप्त करने के लिए निवेदन कर रहे हैं, ठीक है, यानी अवकाश चाहिए इसीलिए क्या कर रहे हैं हम, अपना पत्र लिख रहे हैं। आगे बढ़ जाते हैं, फिर कहते हैं हम, फिर अब हमारी बात शुरू होती है। बात शुरू होती है तो उसके पहले हम ये कहेंगे, ऐसा तो नहीं है कि जैसे हमने पत्र का पहले लिखा कि इनके लिए पत्र लिख रहे हैं, फिर विषय लिखा और फिर शुरू हो जाए हम आपसे निवेदन कर रहे हैं कि ऐसा, तो भाई किससे निवेदन कर रहे हैं, महोदय होंगे, श्रीमान होंगे, श्रीमती होंगे, कुछ तो होगा। तो पहले हम उसके लिए क्या करेंगे, सम्मान सूचक कोई शब्द लिखेंगे, जैसे मान्यवरः या महोदया, महोदया या हमारी मान्यवरा। और यहाँ पे अगर हमारे प्रिंसिपल हैं तो क्या करते हैं, महोदयः, ठीक है, ये महोदया लिखा है यानी प्रधानाचार्य के लिए लिख रहे हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अब या भाई अपन किसी के लिए, हमें अलग से कुछ नहीं करना है, हमें अपनी वो देखना है ऊपर जो प्रश्न लिखा हुआ है। यहाँ पे प्रधानाचार्य लिखा है तो हम प्रधानाचार्य के लिए लिखेंगे, और अगर हमारी प्रधानाचार्य लिखी है तो यहाँ पे हम प्रधानाचार्य कर देंगे, तो महोदया, ठीक है। अब क्या कहेंगे, सविनयम, सविनय से, विनय के साथ, विनय के साथ कहते हैं ना, I beg to say that respectfully, कहते हैं ना respectfully I beg to say that, तो वही रिस्पेक्टफुली यानी सविनयम, विनय के साथ। अब क्या कह रहे हैं, विनय के साथ हमें प्रार्थना, हम क्या लिखते हैं, अपनी बात बताएंगे ना, तो क्या कहेंगे आप, विनय के साथ मैं प्रार्थना करता हूँ कि मेरे, मुझे कल रात से बुखार हो गया है, कल रात से मुझे ज्वर पीड़ित हो गया हूँ, कल रात से मुझे शिरो में वो हो गया है, मतलब हमें जुकाम हो गया है, हमें सर्दी हो गई, हमें खांसी हो गई, जो भी आपका रोग हुआ है वो आपको बता देना है। फिर कहते हैं, अब कह रहे हैं कि फिर क्या बताना है, मुझे कल रात से बुखार हो गया है तो मैं कक्षा में आने में असमर्थ हूँ, अतः आपसे निवेदन है कि मुझे दो दिन का अवकाश प्रदान करें। यही कहते हैं। हिंदी में आपने अपनी एप्लीकेशन का प्रार्थना पत्र का पूरा प्रारूप देखा होगा, नहीं देखा तो भी हम आपको बता रहे हैं कि हम क्या करते हैं, अपने उसके सम्मान सूचक वाक्य को लिखते हैं, फिर उसके बाद बताते हैं कि विनय के साथ मैं प्रार्थना करता हूँ कि मुझे ऐसा शिरोवेदना हो रही है, मतलब सिर में दर्द हो रहा है, तो ईद अस्मात् कारणात् यानी इस कारण से तो अहम विद्यालय में विद्यालय में आने में असमर्थ हूँ, अतः प्रार्थये इसलिए प्रार्थना करता हूँ कि मुझे अवकाश प्रदान करने की कृपा करें। फिर जहाँ पे हमारा यहाँ पे ये खत्म होगा वहाँ पे हो जाएगा धन्यवाद, और धन्यवाद के बाद आ जाता है कि आपका, आपका प्रिय शिष्य, आपका आज्ञाकारी शिष्य, यही होता है, यही लिखते हैं हम, आपका आज्ञाकारी शिष्य, आपका प्रिय शिष्य, आपका प्रिय, ऐसे लिखते हैं। लेकिन हम शिष्य क्यों लिखते हैं? क्योंकि भाई हम अपने स्कूल के प्रिंसिपल को लिख रहे हैं और हम आप उस स्कूल के छात्र हैं, उस स्कूल के शिष्य हैं, तो ये चीज़ हमें लिखना ज़रूरी होती है। तो आपका शब्द लगा देंगे तो हम भवतः विनीतः शिष्य, फिर अपना नाम लिख दो, आप किस क्लास के हो उसको लिख दो, सेक्शन भी है तो वो लिख दो, और लास्ट में अपनी दिनांक लिख दो। ये हमारा प्रारूप हो गया, ठीक है। अब हम चलते हैं, अब हम क्या करेंगे, अब इसको फिल करना सीखेंगे। अभी हमने ये समझ लिया कि क्या का कहाँ पे होता है, पहले जिसके लिए होता है वो होता है, फिर उसका प्रारूप बीच में हमें जो मैटर लिखना है वो लिखते हैं, उसके बाद नीचे धन्यवाद लिखते हैं, फिर अपना नाम लिखते हैं, अपनी क्लास लिखते हैं और दिनांक लिखते हैं, ठीक है। ये अपना पूरा मैटर हो गया। अब इसमें अब हम क्या करेंगे, अब हमारे पास जो शब्द दिए हुए हैं यहाँ पे बीच बीच में खाली जगह छोड़ दी, जो अब खाली स्थान है, रिक्त स्थान है, उनकी पूर्ति भी हमें अलग अलग से कहीं से नहीं करनी है। बोले कहाँ से करनी है? बोले यहीं से करनी है। बोले ये लिखा है महोदया, ठीक है। फिर क्या है, निवेदनम अस्ति, निवेदनम अस्ति, निवेदनम, निवेदन, निवेदनम अस्ति नहीं कहेंगे हम, निवेदनम अस्ति, निवेदन है। देखिए महोदय तो शब्द हमें पता है कि ये हमारे महोदय या श्रीमान या उनके लिए बात की जा रही है, जो, जो भी हमारे प्रधानाचार्य हैं या कक्षा शिक्षक है या किसी के लिए। अब कह रहे हैं निवेदनम अस्ति, अलग अलग हटा दीजिए इसको, तो क्या हो जाएगा, निवेदन है, जिसका अर्थ ने हमने क्या कहा है, आप पहले क्या कीजिए, अर्थ लिख लीजिए, पहले उनका हिंदी में अर्थ लिख लीजिए, तो उसको भरने में आपको आसानी हो जाएगी। पीड़ितः का अर्थ क्या, पीड़ित हूँ, पीड़ित, पीड़ितः यानी पीड़ित हूं, या पीड़ित अकेला लिख लीजिए। अब इतना समझ में आ रहा है, हूं का देखेंगे उसमें अर्थ निकल रहा है नहीं निकल रहा है तो अपन अपने हिसाब से कर देंगे। आगंतुम यानी आग, देखिए गम धातु होती है, गम धातु का गच्छ बनता है, ठीक है, लेकिन जब ये तुमुन प्रत्यय लगता है तो मूल धातु में लगता है, तो क्या हो गया, गम से जाना और आगम से आना, तो आगंतुम यानी ये जो माँ था वो हलंत किसमें, नाम में परिवर्तित हो गया, क्या बन गया, आगंतुम यानी आने में। इसका अर्थ क्या हो जाएगा, आने में। आगंतुम समर्थ यानी अब इसमें हम नीचे देखेंगे कि असमर्थ, इसमें लिखा है आने में, क्या लिखना है हमें, असमर्थ। आ इसके अंदर छुपा हुआ है, माँ में ही ये जो आ था वो मिल गया, उसको पूरा कर दिया, क्योंकि तुमन प्रत्यय का तुम बचता है, तुम शब्द लगता है और उसी में हमने असमर्थ जोड़ा तो क्या हो गया, ये आ इसमें जुड़ गया, तो तुम और समर्थ, स, ये कहोगे आप आ कहाँ से गायब हो गया, असमर्थ कैसे बनाया आपने, तो हमने ये बता दिया कि ऐसे बन गया आगंतुम समर्थ यानी आने में असमर्थ हूँ, ठीक है, ये आने में असमर्थ आपने ये लिख लिया। अब क्या कह रहे हैं, दिन द्वय द्वयस्य, दिन द्वयस्य, अब अलग अलग टुकड़े कीजिए तो दिन का अर्थ तो हो गया दिन, कोई अलग नहीं। द्वय का अर्थ क्या हुआ, दो, दो, और स्य का अर्थ हुआ काकी के, रामस्य बालकस्य पढ़ाया है सभी में, फलस्य पुस्तकस्य, तो उन्होंने कहा द्वय दिनस्य यानी दो दिन का। अब ये स्य शब्द क्या बताता है, काकी के का अर्थ निकालता है, कल विभक्ति में बताया था कि, तो इससे क्या अर्थ निकला, काकी के का अर्थ निकला। फिर कहा क्या कहें, अनुग्रह यानी आपसे प्रार्थना कर रहा हूँ, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अनुग्रह, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, इसको प्रार्थना भी कहेंगे हम, ठीक है। हम कहते हैं ना आपसे हाथ जोड़कर प्रार्थना, बहुत ज्यादा विनम्र होकर अनु-, अनुग्रह कर रहे हैं, मतलब आपसे प्रार्थना कर रहे हैं, ठीक है। भवताम यानी आपका, और ये लिखी है डेट। अब हम इसको पढ़ेंगे और अब इसमें फिल कर लेंगे। अपने पास इनके सब सारे अर्थ मिल गए कि इसका अर्थ महोदया है, यानी महोदय जो भी जिनके लिए लिख रहे हैं उनकी बात करेंगे। फिर हम कहेंगे निवेदनम अस्ति यानी निवेदन है, पीड़ित है, आने में असमर्थ है, दो दिन का, प्रार्थना, आपका पीड़ित और आपका, और ये दिनांक, ठीक है, ये हो गया अपने पास। अब कह रहे हैं सेवा में प्रधानाचार्य बताइए क्या लिखेंगे हम यहाँ पे? प्रधानाचार्य अकेला ऐसे ही लिख देंगे सीधा? बोले नहीं, इसमें श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय, महोदया, तो बोले यहाँ पे महोदया शब्द है तो हम उसी को लिखेंगे। यहाँ पे महोदय लिखा होता तो अगर किसके लिए, प्रधानाचार्य महोदय के लिए लिखा होता, यानी किसी हमारे सर होते उनके लिए लिखा होता तो हम महोदय का प्रयोग करते। लेकिन बोले यहाँ पे कोई मैडम हमारी प्रिंसिपल है तो क्या लिखे लिखेंगे आप, महोदया। भाई अपनी तरफ से कुछ अपन को ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, यहाँ पे लिखा हुआ है तो हमें उसी को ही फॉलो कर देना है, ठीक है। अगर ये कंडीशन तब आती जब हमें स्वयं से लिखना होता, तब हम इस चीज को ध्यान, स्वयं से जब पत्र आप लिखेंगे संस्कृत में तब आप क्या करेंगे, तब ये चीज ध्यान रखना है कि आप प्रिंसिपल के लिए लिख रहे हैं या मैडम के लिए लिख रहे हैं, यानी सर के लिए लिख रहे हैं या मैडम के लिए। तो महोदया और महोदया उसमें अंतर आ जाता है। फिर भी क्या कह रहे हैं, फिर यहाँ पे उन्होंने पूरी बात लिख दी, बोले यहाँ पे तो कोई परेशानी नहीं है। बोले ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब हम आगे आ जाएंगे, ठीक है। अब आगे हम आए तो इनको पहले कर देते हैं। देखिए उनका हमने अर्थ आपको समझा दिया ना, अब वहां से हम लेते हैं अपने कीवर्ड्स को उठाएंगे और लिखेंगे। अब ये क्या कह रहे हैं, मान्यवरा या महोदया। महोदय क्या, सविनयम विनय के साथ, की यत का अर्थ होता है कि, सविनय के साथ क्या है, बोले निवेदन है। निवेदन है, अपन ने पढ़ा था, निवेदन है कि अहम, कि मैं शिरो वेदनया, शिर की वेदना से, देखिए नया जैसे हमारा होता है ना बालिकया, यानी बालिका से, से का अर्थ निकलता है के द्वारा, यानी शिरोवेदनाया, वेद शब्द होता है किसके लिए, वेदना, वेदना शब्द होती है दुख या बीमारी के लिए, तो उन्होंने कहा शिरो यानी शिर की वेदनाया, वेदना से। तो पहले हम कहेंगे इसमें हम क्या लिखें, बोले सविनय निवेदन है। बोले हम हिंदी में भी तो करते आते हैं कि सब महोदय सविनय निवेदन है, तब फिर आगे बढ़ते हैं कि मुझे ऐसा ऐसा हो रहा है। तो पहला शब्द हमारा आ जाएगा निवेदनम अस्ति। क्या आ जाएगा हमारा, यहाँ लिखेंगे हम निवेदनम अस्ति, निवेदनम अस्ति। थोड़ा छोटा लिख देते हैं जिससे समझ में आ जाएगा। निवेदनम अस्ति, निवेदन है कि, यत का अर्थ क्या होता है कि जो छोटी की मात्रा हम बीच में लगाते हैं दूसरे नए बात को बोलने के लिए, जब हम की शब्द लगा देते हैं उसका अर्थ होता है यत। सविनयम निवेदनम अस्ति यत अहम शिरोवेदनया अस्ति। शिरोवेदना से क्या है, बोले मैं पीड़ित हूं। देखिए लिखा था यहाँ पे पीड़ित हूं, पीड़ितः, अस्मि का अर्थ हूं लिखा ही है उसमें, तो हमें क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, अब क्या पीड़ितः, अब हमें सिर्फ इसके हिसाब से लिखना है, यहाँ पे पीड़ितः लिखना है तो हमें पीड़ितः लिख देना है, ठीक है। जो यहाँ पे होगा उसी को हम उठा के लिखेंगे, अपनी तरफ से अपन को कुछ नहीं करना है। फिर क्या कह रहे हैं, अत अस्माक, अस्मात् कारणात्, अस्मात्, देखिए अब आप कहेंगे कि एत आ गया, अस्मात् कहाँ दिख रहा है इसमें, तो जो एत हो गया ता हलंत होता है, आ इसमें जुड़ता है तो ता पूरा हो गया। तो इसका हम देखिए कोई भी शब्द का अगर अर्थ लगाना है तो उसको अलग-अलग तोड़ लीजिए। इसमें तीन चीजों, ती, तीन चीजें मिली हुई हैं कि एत, फिर लिखा है अस्मात्, फिर लिखा है कारणात्, ठीक है। इस इत का अर्थ हो गया इस, और ये ता में हलंत था ये जुड़ा तो हमारा हो गया एतस्मात्, इस कारण से, एत अस्मात् इस कारण से, कारणात् आद शब्द आ गया जिसका अर्थ निकल आया, निकला क्या, कौन सा से, पंचमी विभक्ति का निकला है, कारणात् कारण से, इस कारण से। अब वो क्या कह रहा है, इस कारण से मैं क्या नहीं कर सकता, अद्य यानी आज, विद्यालयम विद्यालय में, अस्मि हूँ, क्या करने में अस्मि हूँ, बोले क्या होने में, बोले आगंतुम असमर्थ, क्या हो जाएगा, आने में असमर्थ हूँ। यही कहते हैं हम कि आज विद्यालय में, विद्यालयम यानी विद्यालय में क्या, आगंतुम असमर्थ, आगंतुम, आगंतुम असमर्थ, एत अस्मात् कारणात्, इस कारण से, अद्य आज विद्यालय में आगंतुम असमर्थः अस्मि, आने में असमर्थ हूँ। अतः इसलिए प्रार्थने, प्रार्थना करता हूँ, यत कि कितने अवकाश प्रदाय, अवकाश दे कि तो फिर कितने दिन का, बोले कह रहे हैं दिन द्वयस्य, कितने दिन का दे दीजिए, इसलिए अतः प्रार्थना करता हूं कि दिन, दिन द्वयस्य यानी दो दिन का अवकाश प्रदाय, प्रदान करने की क्या करें, बोले यहाँ कह, पे कह रहे हैं वो कि यहाँ पे कह रहे हैं कि अनुग्रह, अनुग्रह करें, क्या करें, अनुग्रह, ठीक है। मुझे क्या कर दें, बोले कह रहे हैं कि दो दिन का अवकाश प्रदान करके अनुग्रह करें, ठीक है। मैं प्रार्थना कर रहा हूं कि मुझे प्रदान करें, तो बोले अनुग्रहम कुर्वन्तु भवन्तः, आप मुझे अतः प्रार्थने, अतः प्रार्थना करता हूँ कि दो दिन का अवकाश प्रदान करके अनुग्रह कुर्वन्तु भवन्तः, आप मुझे अनुग्रहित करें। ठीक है, यानी मैं ग्रहण करूंगा तो मैं आपका आभारी हो जाऊंगा, यही कहते हैं। तो अनुग्रह शब्द हम उसी के लिए प्रयोग करेंगे। ठीक है, अब कह रहे हैं धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं। फिर कह रहे हैं विनीतः शिष्यः, विनीत यानी विनय करने वाला, आपके सामने विनम्रता से रहने वाला शिष्य, तो आपका शब्द हम पहले लगाएंगे। तो कह रहे हैं यहाँ पे हमारे पास पहले भी दिया हुआ है, उन्होंने लिखा है यहाँ पे भवताम, यानी भवताम का अर्थ क्या हुआ, आपका। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, बोले भवताम यानी आपका विनीत शिष्य, आपका विनीत शिष्य नरेंद्र, कक्षा 10, और ये हो गया। अब दिनांक अगर यहाँ पे उन्होंने इधर दी हुई है अपनी दिनांक, यहाँ पे ये दी हुई है, तो बस आप दिनांक यहाँ पे लिख दीजिए कि 15 मार्च 2021, बस हो गया। कोई बड़ी उसमें कठिनाई की बात नहीं है, बहुत सरल है, खुद से कुछ अपना ज़्यादा कुछ लिखना नहीं है, सिर्फ हमें जब अगर करना है, इनको पूर्ण करना है, तो हमें क्या करना है, हमें पहले अपने, आपने जैसे हिंदी और इंग्लिश के अपने जैसे लेटर और एप्लीकेशन पढ़े हुए हैं, पहले तो पूरी बात आप माइंड अपना वहाँ से सेट कर लीजिए, क्योंकि ये आप लिखते हुए चले आ रहे हैं, आपको पता है। सबसे पहले क्या आप उनका नाम लिखते हैं जिसके लिए आप पत्र लिख रहे हैं, फिर उसके बाद आप विषय लिखते हैं, फिर उसके बाद आप लिखते हैं कि महोदय या सर या मैडम लिखते हैं, फिर आप क्या लिखते हैं, respectfully I beg to say that, यानी सविनय निवेदन करता हूँ कि, फिर आप अपनी समस्या बताओगे कि मुझे ऐसा हो रहा है या आवश्यक कार्य, भाई रोग नहीं होता उसमें कहते कि मैं आ, मुझे कुछ आवश्यक कार्यम अस्ति अतः अहम अद्य विद्यालयम आगंतुम असमर्थ भवता, आज मैं विद्यालय में आने में असमर्थ हूँ। तो फिर क्या कहेंगे, अतः एक दिन का अवकाश दे दो, तो दो दिन का अवकाश दे दीजिए। तो हम वो सब लिख के नीचे क्या लिख देंगे, अपना धन्यवाद, और फिर इसके बाद लिख देंगे आपका विनीत शिष्य या आपका आज्ञाकारी शिष्य, बस नाम लिख दीजिए, हो गया। ये हमारा औपचारिक पत्र हुआ था। ठीक है, तो अब हम नेक्स्ट Video में थोड़ा एक आध और त-, इसके इसी के औपचारिक पत्र का एक आध और तरीका देख लेंगे कि और भाई कोई दूसरा सब्जेक्ट ही अपन ने इसका लिख दिया। ज्वर पीड़ित भी हो सकता था, ये शिरोवेदना नया लिखा हुआ है, इसमें ज्वर पीड़ित लिखा होता तो हम बता देते। भाई अगर सिर्फ उन्होंने लिखा है कि आप रोग के रुग्ण हैं भाई, मतलब उसमें रुग्ण शब्द लिखा हुआ है, देखिए कैसे देख सकते हैं, रुग्णताया यानी आप रोग से पीड़ित हो, तो भाई उसमें यहाँ पे अपने आप से तो नहीं लिखना है, नहीं भी लिखता तो हो सकता था वहाँ ज्वर पीड़ित लिखा होता। ये चीज़ अगर ये यहाँ पे लिखी होती और इसका उन्होंने खाली स्थान देख दे, दे दिया होता तो हमें ध्यान करना है कि हम मैं किससे पीड़ित हूँ, बोले जो भी बीमारी लिखी है उससे पीड़ित हूँ। फिर उसके बाद अपन को सारी चीज़ें लिखनी है, ठीक है। तो इस प्रकार से पत्र बहुत आसानी से हम कर सकते हैं और पूरे मार्क्स मिल जाते हैं। कुछ भी नहीं है तो जो पाँच दस उसमें शब्द दिए हुए हैं उनको नीचे भर दीजिए, लेवल करवाया जाता है। तो जैसा कि हमने अपने आज हमने जो टॉपिक उठाया है पत्र का, एक नया टॉपिक लिया है और उसमें भी हमने दो तरह के अपने औपचारिक पत्रों को सीख लिया कि किस प्रकार से औपचारिक पत्रों को हम पूरा करते हैं और कैसे आपके पास जो आपका क्वेश्चन पेपर होता है, प्रश्न पत्र होता है, उसमें किस प्रकार से पत्र आ जाते हैं, उसमें कैसे खाली स्थान लिख देते हैं और उनको हमें पूरा करना होता है, ठीक है। तो अब हम कुछ अनौपचारिक पत्रों पर भी चलते हैं। कहिए कि अनौपचारिक, अब आप कहेंगे कि अनौपचारिक पत्र कौन से होते हैं, तो हमने अभी आपको बताए थे कि अनौपचारिक पत्र वो होते हैं जिसमें हम अपनी व्यवहारिक बातचीत भी उसमें हम प्रयोग करते हैं, वो अनौपचारिक होते हैं। जैसे अपने पिता के लिए, अपनी माता के लिए, अपने भाई के लिए, अपने मित्र के लिए, अपने सखी के लिए पत्र आप लिखेंगे तो वो आपके अनौपचारिक पत्रों की श्रेणी में आते हैं। तो भाई हम एक भी बता के आपको आगे कर सकते हैं, लेकिन हम आपको थोड़े दो चार पाँच छः क्यों बताना चाह रहे हैं, उसके पीछे कारण ये है कि जब आप पाँच छः प्रकार के पत्रों को आप देख लेंगे तब आप ये समझ जाएंगे कि भाई कि हम कहाँ पे किस प्रकार से इनको पूरा करना है। तो सबसे पहले सबसे तसल्ली से आपको पहले पढ़ना चाहिए प्रश्न, कि प्रश्न में क्या कह रहे हैं, कि वो कह रहे हैं कि मित्रम प्रति यानी मित्र के लिए अधोलिखितम पत्र, यानी इस अधोलिखित नीचे ले, अधो का अर्थ क्या होता है नीचे, अध का अर्थ क्या होता है नीचे, अधोलिखितम नीचे लिखे हुए पत्र में से पत्र को, पत्रम यानी पत्र को, अधोलिखितम पत्रम यानी नीचे लिखे हुए पत्र को मंजूषात प्रदत्त शब्द, मंजूषा में प्रदत्त यानी प्रदान किए गए शब्दों में से, शब्द ही है, शब्दों में से के द्वारा, तृतीया विभक्ति लिखी हुई है। जैसे विभक्तियां का हमें ज्ञान है ना तो हम अर्थ आराम से कर सकते हैं। मंजूषा यानी मंजूषा में, प्रदत्त यानी दिए हुए, शब्द ही जैसे राम ही तृतीया विभक्ति बहुवचन का रूप बनता है ना, तो ऐसे ही शब्द ही यानी शब्दों में से पूरित्वा पूरा पूर्ण करके पुनः लिखत, फिर से लिखिए। अब देखिए यहाँ पे अगर ये चीज़ नहीं लिखी होती तो आप क्या कर सकते थे कि पत्र का क्वेश्चन आप लिख देते कि हमारा प्रश्न नंबर ये दूसरा है या तीसरा है, और आप उसके उत्तर ऐसे लिख देते कि पहले में ये उत्तर आना है, दूसरे में ये उत्तर आना है, तीसरे में ये। लेकिन अब उन्होंने क्या कह दिया है कि पुनः लिखत, फिर से लिखिए, पुनः लिखिए, मतलब उसमें से पहले आप इनको पूरा कीजिए, मंजूषा में जो शब्द दिए हुए हैं उनमें से रिक्त स्थानों को पूरा कीजिए और फिर उसके बाद पुनः लिखिए, अर्थात आपको पत्र बाकायदा पूरा लिखना है। आसानी उन्होंने क्या कर दी कि जो पूरा पत्र लिखना था उतना नहीं लिखना है, अब जो शब्द कुछ दिए हुए हैं उनको देख लो और उनसे उसको पूरा कर लो और लिख दो। मैटर उनने पूरा ही बना के दे दिया है, कुछ भी नहीं करना है अपन को। तो, तो करने के पहले हमने क्या बताया है कि जैसे अभी तक हम औपचारिक लिख रहे थे तो उसमें क्या था, उसमें हम पहले जिसके लिए पत्र लिखते हैं उसको लिख देते हैं, उनका पता देते हैं कि यहाँ पे हम प्रिंसिपल के लिए लिख रहे हैं, प्रधानाचार्य के लिए लिख रहे हैं, प्राचार्य के लिए लिख रहे हैं, किस विद्यालय के वो हैं, क्या वो पता है, ये लिखते हैं। फिर विषय पर आते हैं। अनौपचारिक पत्रों में हम क्या कहते हैं कि हम अपने क्या लिखते हैं, अपना पता लिख देते हैं कि कावेरी छात्रावासात दिनांक ये, यानी कावेरी छात्रावास से मैं लिख रहा हूँ, दिनांक ये लिखेंगे। फिर हम लिखेंगे जिसके लिए हम उस पत्र को लिख रहे हैं, तो हम लिख देंगे प्रिय मित्र माधव, या हमारा जो भी मित्र होगा, पिताजी होंगे, माताजी होंगी, तो पहले हम इसमें ज़्यादा पूरा इतनी सारी औपचारिकताओं को नहीं निभाया जाता है। यहाँ पे हम पहले क्या लिख देते हैं, साधारण से अपनी बता देंगे, पहले अपना पता लिख देंगे कि कहाँ से लिख रहे हैं और दिनांक लिख देंगे कि यहाँ से मैं पत्र लिख रहा हूँ, ठीक है। फिर किसके लिए लिख रहा हूँ, तो हम कहेंगे प्रिय मित्र माधव, या माधव है, अभिनव है, या जो भी है, जिसका भी नाम है, तो पहले हमें क्या लिखना पड़ता है, अपने मित्र के लिए लिख रहे हैं तो प्रिय शब्द लगाते हैं, तो प्रिय मित्र और उसका जो नाम है वो लिख दीजिए। फिर उसके बाद क्या करेंगे, अपन नमस्ते कहेंगे, है ना, सब प्रेम कहेंगे, प्रेम के साथ में तो मैं बता रहा हूँ, तो नमस्कार भाई एक बनती तो है कि प्रिय मित्र नमस्ते। हम हाय हेलो भी तो कहते हैं, कहते हैं कि हेलो फ्रेंड्स बोलते हैं, तो हेलो शब्द क्या है, हमारा एक औपचारिकता है, क्या है ना, कहने के लिए तो हम रोज मिलते हैं लेकिन फिर भी हम हेलो बोलते हैं। तो हेलो कहा, नमस्ते कहा, तो पहले जो हमारा मित्र होगा उसका नाम लिखेंगे, फिर उसके बाद हम नमस्कार करेंगे, उसको नमस्ते करेंगे, फिर उसके बाद हम अपनी औपचारिक अनौपचारिकता पे क्या आएंगे, क्या कहेंगे उससे कि मैं यहाँ पे अच्छा हूँ और आशा करता हूँ कि तुम भी अच्छे होगे। इस बार मैंने मेरे, अब यहाँ पे ये क्या कह रहे हैं कि कुछ एक उनने विषय बताया हुआ है, मित्र अपने किसको लिख रहा है। अब यहाँ पे पूरा पता है आपको, मैटर क्यों नहीं दिया, हिंदी या इंग्लिश में पहले पूरा मैटर देते हैं, कहते हैं कि इस ये उसकी कंडीशन है, इस ये विषय को लेकर आप उसको पत्र लिखिए। लेकिन यहाँ पे ये पूरा विषय क्यों नहीं बताते हैं, इसलिए नहीं क्योंकि मैटर वो खुद लिख के दे रहे हैं, तो सिर्फ ये कह देते हैं कि मंजूषा में देख के पहले उसको पूरा कर लो, समझ लो और उसको फिर दोबारा से लिख दीजिए। आपको बस इतना से काम करना है अपन को। तो पहले हमने क्या बताया कि सबसे पहले पता लिखना है, दिनांक लिखना है, उसके बाद हमें क्या लिखना है, अपने जिस जिस मित्र के लिए, यहाँ पे मित्र के लिए लिखना ना, तो मित्र के लिए पत्र है तो उसका नाम लिखिए, फिर उसके लिए नमस्ते कर दीजिए, फिर उसके बाद अपना लिखना शुरू कीजिए। और उसमें भी सबसे पहले जो हमारा अनौपचारिक पत्र होता है तो उसमें सबसे पहले हर जगह लिखा होगा कि अत्र कुशलम तत्रास्तु, जिसका अर्थ क्या होता है, अत्र का अर्थ होता है यहाँ, कुशलम कुशल से हूँ, तत्र यानी वहां पे, अस्तु। तत्रास्तु कैसे बनता है, तत्र और अस्तु, तत्र और अस्तु, जिसका अर्थ होता है वहां और हो। तो अत्र कुशलम यहाँ कुशल है, वहां भी हो, अत्र कुशलम तत्रास्तु, ये इसका अर्थ होता है। ये हमारे अनौपचारिक पत्रों में आपको पहले मिला मिल, मिल ही जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हम अपनी कुशलता पूछते हैं, अपन यहाँ पे कोई सविनय निवेदन नहीं कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, तो अब अपन सीधी बात करते हैं, कहते हैं ना I am fine how are you बोलते हैं ना, तो यही हुआ हमारा इसका अत्र कुशलम तत्रास्तु। तो ये जरूर सेंटेंस ध्यान करिएगा, क्योंकि इसी में से एक कभी ऐसा हो सकता है कि इस वर्ड को वो गायब कर दें या फिर इसको, इस शब्द को गायब कर दें। तो अत्र और तत्रास्तु, तो अत्र क्या है, बोले कुशल है, अत्र कुशलम तत्रास्तु। फिर आगे बढ़ते हैं, उन्होंने लिखा कि अहम यानी मैं, सज्जायाम व्यस्तम आसम, सज्जा, सज्जायाम सज्जा में, यहाँ पे अगर विभक्तियों का ज्ञान है तो अर्थ आप सही लगा सकते हैं। तो बोले सज्जायाम, सज्जा शब्द आकारांत शब्द हुआ, याम से उसका अर्थ सप्तमी विभक्ति में लगा, अर्थात इसका अर्थ निकला सज्जा में, मैं सज्जा में व्यस्त था आसम, पुरानी बात हो गई, भूतकाल की, आ लग गया ना बात की, भूतकाल की बात हो गई, मैं सज्जा में व्यस्त था। पहले सिर्फ पढ़ लीजिए फिर अपन मंजूषा पे चलेंगे। मैं सज्जा में व्यस्त था, अतः इस प्र, इसलिए विलंबेन, विलंब से, एन शब्द लग गया रामेण, से, से वाला अर्थ निकल गया तृतीया विभक्ति का। अतः विलंब से तब यानी तुम्हारे पत्रस्य पत्र का स्य शब्द लगा हुआ है, इसका अर्थ क्या हुआ, काकी के का। अतः इसलिए विलंबेन विलंब से तुम्हारे पत्र का उत्तर ददामी, उत्तर को दे रहा हूं। अतः विलंब से तुम्हारे पत्र का उत्तर दे रहा हूं। ददामी तो दे रहा हूं, हूं की दे रहा है नहीं लिखेंगे, दे रहा था नहीं लिखेंगे, क्या ददामी, आमी शब्द लगा हुआ है, उत्तम पुरुष की क्रिया है, तो दे रहा हूं। अस्मिन यानी अस्मिन का अर्थ हुआ इस वर्षे, इस वर्ष में, देखिए सप्तमी विभक्ति है, वर्षे राम की तरह रामे बन गया तो फल की तरह फले बन गया, तो इस वर्ष में मयापी यानी मैं भी क्या किया उसने, मैं भी गणतंत्र दिवसस्य, गणतंत्र दिवस के, स्या शब्द लगा है, काकी के का अर्थ निकल रहा है, गणतंत्र दिवस के शोभा या शोभा यात्रायाम, शोभा यात्रा में, देखिए मैं और काकी के का अर्थ बहुत निकल रहा है। गणतंत्र दिवसस्य, गणतंत्र दिवस के शोभा यात्रायाम यानी शोभा यात्रा में भाग, भाग क्या किया, लिया, भाग किया था। ये जो आएगा, अभी अपन सिर्फ अपन उसको पढ़ रहे हैं, प्रश्नों को पढ़ रहे हैं, अभी उत्तर नहीं देख रहे हैं। अस्माकम यानी हमारे, विद्यालयस्य विद्यालय के छात्रों, छात्रों ने राजपथे, राजपथ पर, देखिए राजपथे जैसे रामे होता है ना, तो ऐसे ही राजपथे यानी राजपथ पर अब क्या किया, बोले प्रदर्शनम अकुर्वन, प्रदर्शन किया। अब जिस चीज का प्रदर्शन किया होगा वो अपना अपने पास आ जाएगा। राजपथ पर प्रदर्शनम अकुर्वन, लेकिन बीच में कुछ है कि किसी चीज का प्रदर्शन उन्होंने किया है, किसी में भाग लिया है, तभी तो उन्होंने प्रदर्शन किया। प्रदर्शनम अकुर्वन किया। अहम मैं गरबा नृत्यस्य, गरबा नृत्य का, अब गरबा नृत्य आ गया तो गरबा कौन है, गरबा क्या है, एक लोक नृत्य है। तो यहाँ से आप समझ जाइए कि यहाँ पे लोक नृत्य की बात होगी कहीं ना कहीं, है ना, फोक डांस होगा यहाँ पे कहीं ना कहीं। अहम यानी मैं गरबा नृत्यस्य, गरबा नृत्य का आसम था। अब कौन था पता चल जाएगा अपन को। छात्राणाम, छात्रों ने, छात्राणाम तो किसका, ये कौन सा आ गया हमारा, छात्रों के नाम, षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप आ गया। जैसे रामाणाम आता है ना, ऐसे ही छात्राणाम छात्रों के, राष्ट्रगान के, राष्ट्रगानस्य राष्ट्रगान के, ओजस्वी ध्वनि ही, ओजस्वी ध्वनि से गुंजितम अकरोत, गुंजित किया। राज छात्रों की राष्ट्रगान की ओजस्वी ध्वनि ने क्या किया, ध्वनि ही, ध्वनि ने, क्योंकि यहाँ पे ध्वनि शब्द में कोई विभक्ति नहीं लगी है, प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप है, ध्वनि ही, ध्वनि ने गुंजितम अकरोत, गुंजित किया। गुंजित यानी वहां पे क्या किया, शोर गुंजार किया बहुत अच्छे से, मतलब किसी बात को हम क्या कहते हैं कि वहां पर इस ध्वनि से, सुंदर आवाज से सारा हमारा जो प्रांगण है वो कैसा हो रहा है, गुंजार होकर रहा है, मतलब अच्छी ध्वनि आ रही है। ठीक है, अब कहा स्वराष्ट्रस्य, स्व यानी अपने राष्ट्र, अपने देश से के, अपने देश के सैन्य बलानाम, सैन्य बलानाम, नाम शब्द आ गया, नाम शब्द आ गया, सैन्य बल के, अपने राष्ट्र के सैन्य बल के पराक्रम, पराक्रम को प्रदर्शनानि, प्रदर्शनों से, प्रदर्शनों ने, विचित्र वर्णानी, विचित्र वर्णनों ने, परिदृश्यानि, चारों तरफ के दृश्यों ने, और किसके देखकर, और किनको देखकर, दृष्ट्वा, त्वा शब्द लग गया, त्वा शब्द लग गया, कर शब्द लगा देते, देखकर अहम मैं गौरवान्वितः, गौरवान्वित अस्मि यानी हूं, मैं गौरवान्वित हूं। अब कहते हैं खाली स्थान लिखा, बाल्यावस्थायाः, बाल्यावस्था के स्वप्न बाल्यावस्था या, यानी ये क्या काकी के का अर्थ षष्ठी विभक्ति है, बाल्यावस्था बड़े की मात्रा से अंत हो रहा है तो स्त्रीलिंग में षष्ठी विभक्ति की इसमें विभक्ति लगी हुई है, इसका अर्थ निकल रहा है बाल्यावस्था के। स्वप्न तत्र पूर्ण जाता, वहां पर पूर्ण हो गया। अब यहाँ पे वंदनीय, वंदनीय यानी वंदना करता हूँ। अब किसको करता हूँ? अब भाई माता किसको, अपने मित्र को लिख रहे हो तो मित्र के बाद में उनको लिखोगे कि अंकल को प्रणाम कहना, आंटी को प्रणाम कहना, माता पिता को मेरा चरण वंदन कहना, है ना। ये हम लास्ट में अपनी पूरी बात कह दी। फिर अब भाई जब अपनी पूरी बात हो गई उसके बाद कहेंगे माता जी को प्रणाम कहना, पिताजी को प्रणाम कहना, भाई को प्रेम देना, छोटे भाई को स्नेह देना, ऐसी चीज़ें हम अपने किस पे लिखते हैं, अपने किसी मित्र को लिख रहे हैं तब ऐसी चीज़ें लिखते हैं। आपका कौन, बोले मित्र होगा तभी तो मित्र से लिख रहे हैं। अब हमारे पास हमने ये चीज़ समझ ली और महेश पे हमारा खत्म हो गया पत्र। जब हमने पूरे उसको पत्र को पढ़ लिया, उसके अर्थ को समझ लिया, तो अब मंजूषा पे बढ़ते हैं, ठीक है। अब चलते हैं हम मंजूषा पे, जिसमें क्या लिखा है, गृहीतः, ग्रहण किया या प्राप्त किया या लिया। ग्रहित शब्द से बना गृहीतः यानी ग्रहित किया यानी लिया, ठीक है। अब इसका अर्थ क्या हुआ, लिया। पितरौ, पितरौ शब्द जो होता है माता च पिता, और उसका सामासिक पद जब द्वंद्व समास में बनता है तो क्या बनता है, हम पितरौ, क्योंकि माता और पिता दो लोग होते हैं, उनका हम जब द्वंद्व समास में हमने आपको पढ़ाया भी था कि माता च पिता, जब इनको हम एक करते हैं तो जो पिता जो अंतिम शब्द होता है उसमें विभक्ति लगा के उसको क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं। तो पितरौ शब्द कहता है माता और पिता की। पितरौ ऐसा नहीं कि दो पिताओं की बात कर रहे हैं, बोले नहीं, पितरौ शब्द कहता है सामासिक पद है ये द्वंद्व समास में, जिसका अर्थ होता है माता और पिता। नमस्ते तो आपको समझ में आता ही है, प्रणाम सूचक शब्द है। मम यानी मेरा, मित्रम यानी मित्र, राजपथम यानी राजपथ को, यार राजपथ, राजपथ लिख लीजिए, और अम शब्द यानी इसमें दो निकलेंगे। देखिए जैसे पुस्तकम शब्द प्रथमा में भी, देखिए अब हम आपको बताएं, पुस्तकम प्रथमा में भी बनता है और पुस्तकम हमारी द्वितीया में भी विभक्ता है, जिस विभक्ति में भी बनता है, जिसमें प्रथमा में पुस्तक में क्या आ जाएगा, ने शब्द लग जाएगा, ने का अर्थ आएगा, और वहीं पे द्वितीया में को का अर्थ आएगा। तो अब हमें दो चीजें याद रखना चाहिए कि या हो सकता है इसमें अर्थ निकले राजपथ ने या फिर राजपथ को, इतना आ जाएगा, ठीक है। फिर लोक नृत्य से, लोक नृत्य का, यहाँ जरूर लिख लीजिए कि इसमें का का अर्थ निकल रहा है, लोक नृत्य का या की या के, लोक नृत्य का, लोक नृत्य की या लोक नृत्य के।
काकी के का अर्थ निकलेगा, षष्ठी स्या लगा है। अब क्या है, लोक नृत्यानि यानी फलानी लोक नृत्यों। अब यहाँ पे एक नहीं, यहाँ पे बहुत सारे क्या हो रही है, लोक नृत्यों की बात हो रही है। यहाँ पे कोई इसमें ने शब्द नहीं आ रहा है, काकी के का बारी बाकी विभक्तियों का नहीं आ रहा है। बोले दो आ सकते हैं। बोले अर्थ कौन से हो सकते हैं, जैसे फलानी शब्द प्रथमा की भी हमारी बहुवचन का रूप बनता है और द्वितीय का भी फलानी शब्द बनता है बहुवचन का रूप, जिसमें यहाँ पर हम ने का अर्थ लगाएंगे और यहाँ पे हम को का अर्थ लगाएंगे। ध्यान कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे हम लोक नृत्य ने भी कर सकते हैं, लोक नृत्य को का भी अर्थ लगा सकते हैं। फिर क्या कह रहे हैं, गणतंत्र दिवस समारोहस्य, गणतंत्र दिवस समार, गणतंत्र दिवस के समारोह, ठीक है, काकी की का अर्थ निकल आया सिया शब्द से। फिर प्रमुख संचालक, प्रमुख संचालक, ठीक है, मतलब मेन लीडर कहते हैं ना जो, कि प्रमुख कौन है, कैप्टन कौन है, तो बोले प्रमुख संचालक। मेन कौन होता है, यानी प्रमुख संचालन करने वाला, उसको अपना क्या देने वाला, निर्देश देने वाला। तो ये हमारे पास मंजूषा के हमने पहले अर्थ समझ लिए, समझ लिए। अब लिखना शुरू कीजिए कि पहले आपने वो बता दिया, पता लिखा हुआ है, पहले दिनांक लिख दीजिए, जो भी उस दिन की दिनांक हो वो लिख दीजिएगा। आपका जिस दिन आपका एग्जाम हो तो आपके लिए क्या लिख देंगे, बोले थर्ड जून 2021, इसी को होना है आपका एग्जाम, है ना, तो आप लिख देंगे 3 जून 2021। फिर इसके बाद लिखा प्रिय मित्र माधव, प्रिय मित्र माधव, फिर हम क्या करेंगे उसको, नमस्ते। नमस्ते पहला शब्द हमें दिख ही रहा है कि प्रणाम लिखते, नमस्ते लिखते, तो बोले यहाँ लिख दिया हमने नमस्ते, ठीक है। फिर क्या कहा, अत्र कुशलम तत्रास्तु, मैं यहाँ अच्छे से हूँ, तुम भी वहां होगे। अहम मैं सज्जायाम व्यस्त आसन, सज्जा में व्यस्त था। बोले किसकी सज्जा में व्यस्त था, बोले गणतंत्र दिवस समारोह की। लोक नृत्य की सज्जा नहीं था, राजपत्र की सज्जा नहीं था, प्रमुख संचालक इसमें कुछ नहीं है। बोले किसकी में थे, बोले गणतंत्र दिवस समारोह की, क्योंकि पहले वही हुआ तब तो उसमें लोक नृत्य वगैरह सब चीजें हुई हैं। पहले तो गणतंत्र दिवस समारोह तो हमारा अब उसमें इतना बड़ा आएगा नहीं, तो हम बता देते हैं कि इसमें दूसरे नंबर में अहम गणतंत्र दिवस समारोहस्य सज्जायाम व्यस्तः आसम। फिर कहेंगे अतः इसलिए विलंबेन तव पत्रस्य उत्तरम ददामि, इसलिए तुम्हारे पत्र का विलंब से उत्तर दे रहा हूँ। अस्मिन वर्षे मैं आपी यानी मैं भी गणतंत्र दिवस समारोहस्य समारोह का शोभा यात्रा भागः, शोभा यात्रा में भाग क्या किया? लिया। मैंने भी इस वर्ष, अस्मिन वर्ष, इस वर्ष में गणतंत्र दिवस के समारोह में क्या किया मैंने? शोभा यात्रा में भाग लिया। तो ये हो गया हमारा ग्रहित। पहले नंबर पे हमने नमस्ते लिख दिया, दूसरे पे हमारा गणतंत्र दिवस समारोह और इसमें तीसरा हो गया ग्रहीत यानी लिया। ठीक है, अब क्या क्या अस्माकम विद्यालय, हमारे विद्यालय के छात्रों ने राजपथ पर या राजपथ में प्रदर्शनम अकुर्वन, प्रदर्शन किया। बोले किसका किया? बोले लोक नृत्य का। अब यहाँ पे काकी के का अर्थ निकल आया। बोले अब लोक नृत्य का क्यों आ रहा है? बोले क्योंकि बाद में देखो लोक गरबा नृत्य से शब्द भी लिखा हुआ है, तो ये कह रहा है कि पहले हम बताएंगे कि हमारे विद्यालय के छात्रों ने लोक नृत्य का प्रदर्शन किया राजपथ पर। तो ये काकी के का अर्थ लिए हुए ये लोक नृत्य बैठा हुआ है, तो इसका हम क्या लगाएंगे अर्थ? चतुर्थ नंबर पे यानी फोर्थ नंबर पे हम इसको लिख देंगे, लोक नृत्य से प्रदर्शनम अकुर्वन। अहम यानी मैं, गरबा नृत्य का, बोले अहम गरबा नृत्यस्य क्या हुआ? आसम था। आसम का अर्थ हुआ था। कौन था? बोले मैं प्रमुख संचालक था। तो ये हमारा हो गया प्रमुख संचालक। फिर कह रहे हैं छात्रों के राष्ट्रगान के ओजस्वी ध्वनि ने गुंजितम अकरोत, गुंजित किया। बोले किसको किया? बोले हमारे राजपथ को। हमने कहा था यहाँ पे जैसे पुस्तकम का अर्थ निकल रहा है तो यहाँ पे को का अर्थ भी निकल सकता है और ने का भी अर्थ निकल सकता है। तो यहाँ पे को का अर्थ निकल रहा है तो हमने क्या दिया? राजपथम, राजपथ को गुंजित किया। आगे देख लेते हैं हम अपने यहाँ पर। अब कह रहे हैं स्वराष्ट्र बल से अपने राष्ट्र के सैन्य बल का पराक्रम प्रदर्शनानि, प्रदर्शन देखकर, प्रदर्शनों को, विचित्र वर्णनों को, परिदृश्यों को, और किसको? बोले च दृष्टवा, और किनको देखकर। अब देखिए सभी में आनी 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 शब्द लग रहा है, तो यहाँ पे भी हम देख लेंगे लोक नृत्यानि, लोक नृत्यों को देखकर। क्या देख रहे हैं? बोले यहाँ पे ग्रहित नहीं आएगा, पितरऊ नहीं आएगा, नमस्ते मम मित्र नहीं आएगा, राजपथ हमारा हो चुका है, लोक नृत्य का हो चुका है हमारा, बाकी गणतंत्र दिवस समारोह हमने लिख लिया, प्रमुख संचालक हमने लिख लिया। तो बोले क्या बोले? लोक नृत्यानि, लोक नृत्यों को। देखिए यहाँ पे भी विचित्र वर्णनों को हमने कहा था प्रथमा और द्वितीय में एक समान रूप बनते हैं, जैसे फल के फलानी, फलम फले फलानी और फलम फले फलानी। प्रथमा द्वितीय में दोनों में बहुवचन में फलानी शब्द बनता है, तो आनी शब्द में ने का भी अर्थ निकल सकता है और को का भी अर्थ निकल सकता है। ये हम पे डिपेंड करता है कि जब हम उस वाक्य को पढ़ें तब हम उसमें क्या अर्थ, दोनों चीजों को दिमाग में रखिए कि ने का भी अर्थ इसमें आ सकता है, को का भी। फिर हम उसका अनुवाद करके हम उसमें अपने हिसाब से ये ध्यान करते हैं कि इसमें को का सही संगति से अर्थ निकल रहा है, तो हम उसमें को का अर्थ निकालेंगे। तो कह रहे हैं प्रदर्शनों को, विचित्र वर्णनों को, परिदृश्य यानी चारों तरफ के दृश्यों को, और च और किसको? लोक नृत्यानि, लोक नृत्यों को देखकर अहम गौरवान्वितः अस्मि, मैं गौरवान्वित हूँ। तो ये लोक नृत्य हमारा किसमें? सेवेंथ नंबर पर ये आ जाएगा, ठीक है, ये आ गया। फिर कह रहे हैं बाल्यावस्था स्वप्न तत्र पूर्ण जातः, बाल्यावस्था का स्वप्न तत्र यानी वहां पूर्ण हो गया, लेकिन किसका? बोले मम, मेरा, ये लिखा हुआ है मम, मम शब्द आ गया, मेरे बाल्यावस्था, मेरे बचपन का सपना पूरा हो गया। अब वंदनीयौ, देखिए यहाँ से वंदनीयौ कह रहे हैं तो इसका अर्थ क्या निकल रहा है हमारा कि वंदना कर रहा है, और लेकिन दो लोगों की कर रहा है। देखिए औ की मात्रा द्विवचन का संकेत दे रहा है, तो हम किसको वंदना करें? बोले पितरौ यानी माता पिता को। तो हमारा पितरौ शब्द आ जाएगा हमारा किसमें? पितरौ वंदनीयौ, माता पिता को वंदना करता हूँ। भवतः तुम्हारा, बोले कौन? बोले तुम्हारा मित्रम, तुम्हारा मित्र, और बोले ये हो गया हमारा महेश। तो इस प्रकार से देख लीजिए अपना पूरा हमने पत्र लिख लिया। पत्र हमें पूरा क्या लिखना था, हमारे पास तो मंजूषा दी हुई है, उसमें से सिर्फ हमें करना कितना है, हमें मंजूषा के अर्थों को समझना है और पत्र के अर्थ को समझ लेना है। जैसे ही आपने पहले पत्र का अर्थ समझा तो ऊपर वाली चीजों के अपने आप मन में दिमाग में चलने लगेगा कि इसमें ये आना है। विभक्तियों का ज्ञान होना इसीलिए बहुत आवश्यक है। हम हर बार यही कहते हैं, कितने सारे विभक्ति के लिए वीडियो बना दिए, इसीलिए कि विभक्तियां आपकी पूरी हो जाए। विभक्तियां आ गई, आपको संस्कृत का अर्थ करना आ जाएगा कि स्या शब्द लगा है, काकी के का अर्थ लगा रहा है। वर्षे एक ही मात्रा लगी है तो ये सप्तमी की मैं की बात कर रहे हैं। राजपथे लिखा हुआ है, राजपथ पर का अर्थ बता रहा है। विभक्तियों से हमें अनुवाद का सही ज्ञान हो जाता है, है ना, इसीलिए विभक्तियां हम पढ़ते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में अपने और एक और पत्र को ले लेते हैं हम, फिर नेक्स्ट में और मतलब दो तीन और हम पत्रों के प्रारूपों को देख लेंगे। तो इस प्रकार से हम हमारे पास औपचारिक या अनौपचारिक कितने भी आ जाए। और ये वाला आपका ये CBSE बोर्ड का ही ये अपने उसमें से लिया था क्वेश्चन पेपर, लास्ट ईयर के प्रीवियस क्वेश्चन पेपर थे, उसमें दिल्ली के ही बोर्ड में ये पूछा गया था। तो उसी को हमने कहा भाई अपन उन्हीं चीज़ों को लेके चलते हैं जो अपनी आ चुकी हैं, अपन उन्हीं को दोहरा के आगे की तैयारी करें, करवाया जाता है। तो जैसा कि हम अपने पत्र, आज हमने जो टॉपिक उठाया है वो लिया है हमने पत्र, और जिसमें कि आज हम कम से कम छः सात प्रकार के पत्रों को हम अपना पढ़ लेंगे। उसमें से हमने आपको एक दो अनौपचारिक पत्र भी, औपचारिक पत्रों को बता दिया, जैसे जो प्रधानाचार्य को कैसे आप लिख सकते हो। और उसके बाद अब हम अपने किन पर, अनौपचारिक पत्रों पर बढ़ चले हैं, जिसमें कि हमने पहला आपको मित्र के लिए जो पत्र लिखते हैं वो आपको बता दिया। अब हम चलते हैं कि अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोले कहाँ पे, बोले अपने पिता को अगर आपको पत्र लिखना हो तो आप किस प्रकार से लिखोगे।
तो ये उसमें लिखा हुआ है, आपको लिखना अपनी तरफ से पूरा कुछ है नहीं, सिर्फ क्या करना है, आपको पढ़ना है, समझना है और उनके रिक्त स्थानों को पूर्ति करके पुनः उस पत्र को लिख देना है। इतना सिंपल पैटर्न आपका हो गया है। हम लोगों के लिए नहीं था इतना सिंपल, हम लोगों को तो पूरा एक एक चीज़ याद रखनी पड़ती थी, कौन सी विभक्ति लगाएं जिससे काकी के का अर्थ निकलेगा, कौन सी विभक्ति लगाएं जिससे इसमें या से का अर्थ निकलेगा, है ना। एक एक विभक्ति इसीलिए याद रखी और अभी तक इसीलिए आपको पढ़ा पा रहे हैं क्योंकि उन विभक्तियों को याद रखा हमने, नहीं नहीं रखते तो फिर क्या पढ़ा पाते आपको, <laughs> नहीं पढ़ा सकते थे। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, सुकन्या, यहाँ अब पहले हम प्रश्न को पढ़ेंगे तो क्या लिखा है, सुकन्या कोलकाता नगरे, सुकन्या कोलकाता नगर, नगरे में का अर्थ निकल रहा है, नगर में छात्रावासे, छात्रावास में निवसती रहती है। सुकन्या कोलकाता नगर, नगर में छात्रावास में रहती है। देखिए दोनों में सप्तमी विभक्ति लगी है, मैं का अर्थ निकल रहा है। सा यानी वह, विद्यालयात विद्यालय, विद्यालयतः यानी विद्यालय से, विद्यालयातः होगा यहाँ पे, विद्यालयत नहीं होगा, विद्यालयातः यानी विद्यालय से। अब क्या करती है, शैक्षिक भ्रमणाय, शिक्षक यानी शैक्षिक यानी शिक्षा से जुड़ा हुआ, यानी शिक्षा से जुड़ा हुआ, शिक्षा का भ्रमणाय, भ्रमण यानी होता है क्या, घूमना। शिक्षा, शिक्षा से रिलेटेड यानी शिक्षा से संबंधित भ्रमणाय, भ्रमण करने के लिए, आय शब्द बता रहा है, के लिए का अर्थ लगाओ, बोले भ्रमणाय भ्रमण करने के लिए, भुवनेश्वरम भुवनेश्वर, गंतुम जाना, बोले जाने की, बोले क्या करती है, इच्छति जाना चाहती है। एतद इसलिए, एतदर्थम इस अर्थ से, अनुमतिम, अनुमतिम राशिम चा प्राप्तुम, उसको क्या देखिए अनुमति और राशि, इस प्रकार इस अर्थ से वह क्या चाहती है, इस प्रयोजन से अनुमतिम यानी अनुमति और राशि प्राप्तुम प्राप्त करना चाहती है। सा तो प्राप्त करने के लिए, करने के लिए तुम शब्द आता है ना, गंतुम जाने के लिए इच्छित है, और प्राप्तुम यानी प्राप्त करने के लिए वह नव दिल्ली स्थम, नव दिल्ली में स्थित पितरम पिता को, पितरम प्रति पिता के प्रति क्या पत्रम पत्र एक लिखती है, एक पत्र लिखती है। एक सुकन्या नाम की लड़की है जो कोलकाता नगर के छात्रावास में रहती है, वो अपने विद्यालय से कौन सा शैक्षिक भ्रमण के लिए, यानी ऐसे घूमने के लिए नहीं, एंजॉय के लिए नहीं, एक कैसा होता है ना एजुकेशनल टूर कहते हैं हम जिसको, कि हमारी यात्रा जो है लेकिन वो कैसी है, एजुकेशनल, जिसमें हमें शिक्षा का भी कुछ ज्ञान होगा, हमें नई चीज़ों के बारे में पता चलेगा। शैक्षणिक भ्रमणाय, शैक्षिक शिक्षा से संबंधित भ्रमण के लिए जाने के लिए कैसी है, इच्छित है, इच्छा है उसकी। और वो क्या चलती, एतदर्थम, एतदर्थम इस अर्थ से क्या करती है वो, अनुमतिम च राशिम, अनुमति और राशि प्राप्त करने के लिए अपने पिता जो कहाँ रहते हैं, उनके नई दिल्ली में स्थित है, नई दिल्ली में रहते हैं, तो उन पिता के प्रति एक पत्र लिखती है, पिता को एक पत्र लिखती है। पितरम का को का अर्थ निकल रहा है, द्वितीय विभक्ति आ गई इसमें, प्रतिपत्रम पत्र को लिखती है। तो कैसे लिखती है, यहाँ पे देखिए ये चीज लिखा हुआ है, अपन को क्या करना है, इन मंजूषा को देखना है और उसके बाद अपन को क्या कर देना है, पूरा कर देना है। ठीक है, पत्र में जहाँ पे खाली स्थान है उनका अर्थ लगा के हम उनको पूरा करेंगे। तो सबसे पहले हमने आपको बताया अनौपचारिक पत्र जो होते हैं उनमें क्या करते हैं, बोले जहां रहती हैं पहले उसको हम बता देते हैं कि छात्रावास राजकीय विद्यालय के, किसके छात्रावास, बोले राजकीय विद्यालय के छात्रावास में, और जो कहाँ पर है, बोले ये लिखा है कोलकाता नगरे लिखा है, तो यहाँ पे भी लिखा है कोलकाता, तो बोले यहाँ पे हम ये कोलकाता नगर का नाम लिख देंगे, तिथि लिख देंगे, इस तारीख को चल रहा है, बोले इस तिथि को लिखा जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे राजकीय विद्यालय कोलकाता, और यहाँ पे अपना लिख देंगे क्या, यहाँ पे देखिए ये पिन कोड भी लिखा है, कोलकाता के संग में पिन कोड भी हर लिखा रहता है, एक शहर के संग में एक पिन कोड भी रहता है, होता है ऐसे ही, जैसे अभी लिखा था नवदेहली और उसका पिन कोड लिख दिया था, उसी प्रकार से कोलकाता और हम उसका पिन कोड लिख देंगे। तो पहले में हमारे पास ये चीजें दो हैं, उनको लिखेंगे। छोड़िए अभी अपन मंजूषा पे नहीं चलते, यहाँ चलते हैं कि यहाँ पे उसने अपना पता लिख दिया, पता के बाद अपना दिनांक लिखेंगे, दिनांक के बाद फिर माननीय, माननीय, पूजनीय, वंदनीय, तो कौन हो सकते हैं, किसके लिए, बोले जिसके लिए लिख रहे हैं, बोले इधर पिता के लिए लिख रहे हैं, तो यहाँ पे पिता से संबंधित कुछ ना कुछ यहाँ पे हमारा शब्द आएगा। सादरम प्रणमामि यानी सादरम प्रणाम करती हूँ। अब आगे देखते हैं क्या लिखा है। आगे लिखा हुआ है भवतः पत्रम प्राप्तम, आपका, भवत शब्द भवान शब्द होता है, भवान के भवन, भवतः, भवत, भवतहु और भवन्तः, ये हमारे रूप बनते हैं किसके, आप शब्द के। तो यहाँ पे लिखा है भवतः यानी आपका, क्या हुआ, पत्रम प्राप्तम, आपका पत्र प्राप्त हुआ। मम मैं, मेरी, अब मम का मेरा या मेरी अर्थ निकलेगा, तो लड़की कर रही है तो मेरी होगा, मेरी परीक्षा समाप्तः, परीक्षा समाप्त हुई। परीक्षा पत्राणि, परीक्षा पत्र, अति शोभनानि, अति बहुत सुंदर यानी बहुत आसान, बहुत अच्छा, जातानी आया। यावत और यावत यानी जब तक, यावत का अर्थ क्या होता है? जब तक और तब तक, यावत तावत, ये अपने अपने अव्यय पदों में पढ़े पढ़े हुए थे। यावत का अर्थ होता है जब तक और तावत का अर्थ होता है तब तक, और इन्हें हमें हमेशा एक ही वाक्य में दो जगह करते हैं, ठीक है, प्रयोग। तो कह रहे हैं यावत परीक्षा परिणाम न आगच्छति, जब तक परीक्षा परिणाम नहीं आ रहा है, नहीं आता है या नहीं आ रहा है, बोले आगच्छति रहा है रही क्यों कह रहे हो मैम आप, इसलिए देखिए हमारी लट लकार की क्रिया है। तो वो कह रहे हैं कि जब तक परीक्षा परिणाम नहीं आता या नहीं आ रहा है, तावत तब तक आग, आगामी यानी आने वाले मासस्य मास के प्रथम सप्ताह प्रथम सप्ताह में विद्यालयस्य विद्यालय का अध्या विद्यालय की या विद्यालय का या विद्यालय के अध्यापिका विद्यालय की अध्यापिकाएं, अब जो यहाँ पे अध्यापिका आ गए तो यहाँ पे हमने की का अर्थ निकाल लिया, अध्यापक होते तो हम का लगाते थे, अध्यापिका अध्यापका लिखा होता तो हम यहाँ पे समझ जाते कि यहाँ पे हमारे किनके सर लोगों की बात हो रही है, अध्यापकों की बात हो रही है। तो यहाँ पे लिखा है विद्यालय की अध्यापिका अस्मान यानी हमें शैक्षिक भ्रमण के लिए, शिक्षा के भ्रमण के लिए नेष्यति ले जा रही हैं। अब जहाँ ले जा रही हैं उसकी बात अपन बताएंगे। अहम मैं भी, ता भी मैं भी उनके, ता भी यानी उनके, काकी के का अर्थ निकल रहा है ता भी, ठीक है। अहम अपि ताभी मैं भी उनके गंतुम इच्छा में, मैं भी उनके जाने की जाने के लिए इच्छित हूँ। ताभी अब हम देखेंगे कि क्या अर्थ हमारा ऊपर से आ सकता है, हम सिर्फ अभी इसका अर्थ पढ़ेंगे। गंतुम इच्छा में जाने के लिए इच्छित हूँ। एतदर्थम इस इस अर्थ से मेरी मया शिक्षा अध्यापिका यही अध्यापिका से अध्यापिका यही अध्यापिका के लिए क्या करना है, रूप्यकाणि दातव्यानि सन्ति, रुपये इतने रुपए देने हैं, ठीक है। अतः अतः यदि अनुमति यदि अनुमति है किसकी, आपकी, यदि अनुमति है तो तर्हि यानी तभी अहम अपि गच्छेयम तभी मैं जाऊंगी, तभी मैं गच्छेयम तभी मैं भी जाऊंगी। ज्ञानवर्धनार्थम ज्ञानवर्धन के लिए एतत् अतिरिच्य यानी बहुत अच्छा अवसरम च पश्यामि, यह मुझे बहुत अच्छा अवसर दिख रहा है। अतः इसलिए कृपया उपर्युक्ताम कृपया उप, ऊपर लिखी हुई राशिम राशि को यानी पैसों को प्रेषित्वा भेजकर माम यानी मुझे अनुग्रहीताम कुर्वन्तु, मुझे यानी माम का अर्थ हुआ मुझको, अनुग्रहित मुझे अनुग्रहित कुर्वन्तु कीजिए।
सर्वेभ्यः सभी को मेरा, अब जो कहना है निवेदनीय, सभी को मेरा, अब कैसा निवेदन अब बताएंगे आगे। भवताम प्रिय है यानी आपकी प्रिय, अब जो भी होगी पुत्र होगा पुत्री होगी तो ले लिखे सुकन्या, ठीक है। ये हमने पहले अर्थ को समझ लिया। अब जैसे ही अर्थ को समझा तब अब हम चलेंगे किस पर, अपने रिक्त स्थानों की ओर, ठीक है। तो क्या लिखा है, छात्रावास बता दिया, फिर कहा राजकीय विद्यालय, राजकीय विद्यालय बोले कहाँ का, हम कहते हैं ना कि जहाँ का पता होता है उसके, उसका कोई शहर भी लिखा होता है। तो बोले यहाँ राजकीय विद्यालय बता दिया लेकिन शहर नहीं बताया, तो उन्होंने कहा कोलकाता, ठीक है, कोलकाता। और फिर इसके बाद उन्होंने लिख दिया उसका पिन कोड, तो ये पहले नंबर पे कोलकाता और उसका हम पिन कोड लिख देंगे, ये हो गया। फिर उन्होंने कहा माननीय, माननीय, मेरे माननीय, मैं सम्मान जिसको करती हूँ वो कौन है मेरे, अब किसको लिख रही हो, बोले यहाँ लिखा है ना कि पितरम प्रति, तो यहाँ पिता से संबंधित देखिए यहाँ पे कौन सा शब्द लिखा हुआ है, बोले पितृवर्या, ठीक है। माननीय पितृवर्या यानी मेरे माननीय पितृवर, कहते हैं ना मान्यवर, वर शब्द लगाते हैं ना, मान्यवर पितृवर, तो श्रेष्ठ यानी पिताओं में भी श्रेष्ठ बता दिया उन्होंने, मेरे पूजनीय पिताजी, मेरे माननीय श्रेष्ठ वर पितृवर, क्या कह रही है वो, तो यहाँ लिख देंगे हम अपना क्या, पितृवर्या, यानी मेरे माननीय पिता, पितृवर मेरे माननीय पिता। अब वो क्या कहेगी, अब अपने दो हो गए यहाँ पे, ये अपना ये हो गया और ये हो गया और ये हो गया, ठीक है। अच्छा मंजूषा का हम अर्थ आ कर, करवाना आपको भूल गए पहले, हाँ ये इसका अर्थ करने के बाद आप मंजूषा पे जरूर जाइएगा। प्रणामः का अर्थ होता है प्रणाम कर रहा हूँ, सह यानी साथ में, स्यात मतलब है या हूँ का अर्थ निकलेगा, पंचशतम यानी पांच शतम सौ, पाँच सौ रुपये आ गया। भुवनेश्वर आ गया, भुवनेश्वर जगह का नाम बता रहे हैं। प्रथम सत्र में, प्रथम सत्र में या शब्द लगा हुआ है, ये इसका अर्थ निकाला है प्रथम सत्र में। मम यानी मेरा, मेरी या पुत्री, ये बहुत साधारण से अर्थ हैं, ज्यादा कुछ नहीं है उसमें। अपन जैसे ही इनको करेंगे ना, अपन यहाँ पे फिल करेंगे तो पता चल जाएगा कि किसको लगाना है। भवतः पत्रम प्राप्तम, आपका पत्र प्राप्त हुआ। मम मेरी परीक्षा समाप्त, मेरी परीक्षा समाप्त हो गई। तो बोले कौन सी परीक्षा समाप्त हो गई, तो इन्होंने लिखी है कौन सी। देखिए हम ये कोलकाता अपना कर चुके हैं, पिन कोड अपना भर चुके हैं, पिता, पितावर शब्द हमने लगा दिया है, पितृवर शब्द लगा दिया है। अब वो क्या कह रही है, मेरी परीक्षा समाप्ता, मेरी परीक्षा समाप्त हो गई। तो बोले कौन सी हो गई, बोले प्रणाम हो गई, सहसात हो गई, है हो गई, पाँच सौ हो गई, भुवनेश्वर हो गई, प्रथम सत्र की हो गई, मेरी हो गई या पुत्री। तो बोले प्रथम सत्र, पहला सत्र, पहले सत्र की। तो देखिए तो यहाँ लिख देंगे हम प्रथम सत्रिया यानी पहले सत्र की क्वार्टरली प्रथम सत्रीय परीक्षा समाप्त। परीक्षा पत्राणि अतिशोभनानि जातानि, परीक्षा परिणाम बहुत परीक्षा पत्र बहुत अच्छे आए थे। यावत जब तक परीक्षा परिणाम ना आगच्छति, जब तक नहीं आता है, तब तक आगामी मासस्य, तब तक आने वाले मास को, मास पे क्या करना है, प्रथम सप्ताह में, आने वाले मास के प्रथम सप्ताह में, आगामी मासस्य, आगामी यानी आने वाले मास के प्रथम सप्ताह में बोले क्या होना वाला है, विद्यालय से अध्यापिका अस्मान शैक्षणिक भ्रमणाय। पहले अब हम इसको कहेंगे अधिक आगामी मास के प्रथम सप्ताह में विद्यालय अध्यापिका। अब बोले कहाँ की विद्यालय? बोले मेरी, मम विद्यालय से, मेरे विद्यालय की अध्यापिकाएं। मेरे विद्यालय तो आएगा कि और कहीं के विद्यालय की? बोले नहीं, मेरी बात कर रही है वो, अपनी बात कर रही है, तो क्या आएगा, मम, मेरे विद्यालय की अध्यापिका अस्माकम यानी हम सबको कहाँ ले जा रही है, शैक्षणिक भ्रमणाय, भ्रमण के लिए नेष्यति ले जा रही हैं। नी धातु होती है, नेष्यति यानी ले जा रही हैं। बोले कहाँ ले जा रही हैं? बोले भुवनेश्वरम। कोलकाता में तो वो रह ही रही है, है ना, कहाँ ले जा रही है? बोले भुवनेश्वरम ले जा रही हैं। तो जो भुवनेश्वरम हमारा यहाँ आ जाएगा, भुवनेश्वरम नेष्यति, भुवनेश्वर ले जा रही हैं। अहम अपि ताभी, मैं भी, ताभी यानी उनके साथ, ताभी ये आ गया हमारा तृतीया, साथ वाला तृतीया, तम जो उनके साथ तत् जो होता है उसका तृतीया विभक्ति बहुवचन में बन जाता है ताभी, जिसका अर्थ निकला निकलता है उनके साथ। मैं भी, अहम अपि ताभी, मैं भी उनके साथ। अब साथ का अर्थ हमारे पास कहाँ लिखा है? बोले ये लिखा है सह, मैं भी उनके साथ जाना चाहती हूँ, तो हो जाएगा सह गंतुम इच्छामि, जाना चाहती हूँ। एतदर्थम, इसलिए, इस अर्थ से, इस प्रयोजन से, मया यानी मेरी, मुझको, मया यानी मुझको, बोले क्या करना है? बोले मुझसे कक्षा अध्यापिकाई, मेरी कक्षा जो अध्यापिका है उनको क्या देना है? रुपये काणी। कितने रुपए देना है? बोले पंचशतम, पांच सौ। कितने देते हैं? बोले पंचशतम, पांच सौ रुपये काणी दातव्यानि सन्ति, देने हैं। अतः यदि अनुमति ही, अतः आपकी अनुमति हो, अतः यदि अनुमति हो, तो हो शब्द आएगा तो किससे? स्यात्। हमने कहा था है या हो का अर्थ निकलेगा स्यात् से। तो अगर आपकी अनुमति हो, श्या शब्द क्यों आया? बोले श्या शब्द भविष्य की बात हो रही, कह रही है कि अगर आपकी अनुमति हो तभी मैं, तो तरहे यानी तभी, अहम तभी मैं भी गच्छेयम, तभी मैं भी जाऊंगी। ज्ञानवा ज्ञानवर्धनार्थम यानी ज्ञानवर्धन के लिए, एतत् अतिरच्य, अतिरिच्य यानी अति बहुत ही कैसा है, अवसरम च पश्यामि, बहुत ही अच्छा अवसर दिख रहा है। अतः कृपया उपर्युक्ता नाम यानी ऊपर दी हुई राशि प्रेषित्वा प्रेष कर मुझे अनुग्रहित करें। ठीक है, सर्वेभ्यः मम निवेदनीय, सभी को मेरा क्या कहना है? बोले प्रणामाः, सभी को कह रहे हैं ना, तो एक को नहीं कह रहे हैं, बोले सबको कह रहे हैं, तो प्रणामाः, प्रणामाः निवेदनीय, सभी को मेरा, सभी, सभी के लिए, सर्वेभ्यः सभी के लिए मेरा प्रणाम। ठीक है, भवताम आपकी प्रिया कौन? बोले पुत्री, तो यह हो गया हमारा पुत्री, आपकी प्रिय पुत्री और सुकन्या। लीजिए हो गया पूरा। बस इसी को देख के और वहां पे बढ़िया आराम से लिख देना, और जहां जहां पे आपने आंसर लिखे हैं उनको अंडरलाइन कर देना कि देखो हमने भर दिया आंसर। <laughs> ठीक है, यानी ना आपने दिए थे मंजूषा में आंसर दिए हुए थे, उनको हमने बढ़िया समझ के और हमने लिख दिए। ठीक है, विभक्तियों का जरूर ध्यान करते रहिएगा कि कहाँ पे का की के का अर्थ निकल रहा है, कहाँ पे मैं का अर्थ निकल रहा है, वहीं पर उसको भर देना है। एक और चीज़ जैसे हम बता रहे हैं कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि अपन को एकदम से क्लिक नहीं हो रही हैं, एकदम से समझ में नहीं आ रही हैं। भाई देखिए, जब अपन उसमें एग्जामिनेशन हॉल में होते हैं तो ये चीज़ें अपने माइंड में चलती हैं, कई बार आती हुई चीज़ें भी अपन भूलने लगते हैं। मत घबराना, घबराना नहीं उस टाइम पे क्या करना है अपन को कि अपन पहले आराम से पढ़ लिया, उसमें मंजूषा में आपको जिन जिन चीज़ों का अर्थ समझ में आ रहा है पहले आप उनको आप पत्र में चुनकर लिख दीजिए। फिर जो शब्द बनते हैं अब उनके अर्थ देखिए कि इनका अर्थ क्या निकल रहा है, जो अर्थ निकल रहा है, और फिर जब आप सारी चीज़ें भर चुके हो, एक दो चीज़ें रह जाएंगी, तब आप समझ जाएंगे कि भाई यहाँ पे इसका अर्थ सही है और इसका अर्थ यहाँ सटीक है, तो आप उसको आराम से लिख सकते हैं। इन घबराना नहीं है, पत्र ही तो है जो हम हिंदी में करते हुए चले आ रहे हैं, इंग्लिश में करते हुए चले आ रहे हैं, वही संस्कृत में है, कुछ अलग नहीं है। ठीक है, तो अब नेक्स्ट वीडियो में एक आध दो पत्र हम और देख लेते हैं अपने इसी प्रकार के। हमने पहले अभी कौन सा अपना सहेली मित्र का देख लिया था, यहाँ पे अपने पिता के लिए देख लिया है, एक दो और देख लेते हैं। तो इस प्रकार से जो आपके कम से कम छः सात फॉर्मेट आपके पास पहुंच जाएंगे। स्क्रीनशॉट ले लीजिए अपने पास कि भाई किस प्रकार का आ सकता है, और फिर अपन उनको आराम से पूरा कर सकते हैं, अवेलेबल करवाया जाता है।
तो ये हमारा पत्र के लिए हमने लास्ट Video बनाने जा रहे हैं, जिसमें कि अब हम एक आपको औपचारिक और एक अनौपचारिक दोनों ही पत्र आपको बता देंगे। अभी तक के चार पांच वीडियोस में हमने आपको अलग-अलग करके एक एक करके सारी चीज़ें बता दी, और अब ये इस वाले Video में हम आपको एक औपचारिक और एक अनौपचारिक दोनों तरह के पत्रों को भी एक साथ में बताने वाले हैं। ठीक है, तो औपचारिक क्या है, जो हम अपने प्रधानाचार्य या कक्षा शिक्षक या किसी कार्यालय में लिख-, लिखने के में भेजते हैं अपनी समस्या को बताने के लिए, वो हमारे औपचारिक होते हैं। और अनौपचारिक वो होते हैं जो हम अपने पिता को, माता को, भाई को, मित्र को, इनको पत्र लिखते हैं, वो हमारे अनौपचारिक पत्रों की श्रेणी में आते हैं, जिनमें हम अपनी व्यावहारिक बा-, बातें भी लिखते हैं, उसको हम अपना अनौपचारिक पत्र कहते हैं। ठीक है, और औपचारिक पत्रों में हम सिर्फ औपचारिकता लिखते हैं, मतलब उनको प्रणाम कहेंगे, न-, अ, नमस्कार करेंगे, फिर उसके बाद अपनी समस्या को बताएंगे और उस समस्या को समाधान करने के लिए हम अपनी कोई भी बात होगी उसको रखेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। ये नहीं है कि हम फिर उसमें अपनी कुशलता भी पूछ रहे हैं, आपकी कुशलता भी पूछ रहे हैं, ये सब चीज़ें अपनी, अपने औपचारिक पत्रों में नहीं आती हैं। अनौपचारिक पत्रों में ये सारी चीज़ें हम करते हैं। तो दोनों तरह के पत्रों को अब समझ लेते हैं। अगर साधारण सी भाषा में कहें कि औपचारिक और अनौपचारिक नहीं समझ में आ रहा है तो समझ लीजिए कि स्कूल में प्रिंसिपल को लिखना है, वो हमारा प्रार्थना पत्र यानी वो एप्लीकेशन हो जाता है। और जो अपने माता पिता, भाई बहन, बंधुओं को लिखने के लिए हम जो पत्र लिखते हैं उनको हम लेटर कहते हैं। लेटर और एप्लीकेशंस पढ़ते हैं अलग अलग, बोलते हैं कि लेटर और एप्लीकेशन यानी प्रार्थना पत्र और पत्र, यानी प्रार्थना पत्र यानी जहां हम सिर्फ प्रार्थना कर रहे हैं कि भाई ऐसा कर दीजिए, और यहाँ पे पत्र है जहाँ पे हम अपनी सारी सारी बातें बता रहे हैं। तो ये एक औपचारिक और अनौपचारिक पत्रों में अंतर होता है। तो पहला एक और इसमें हम बता देते हैं आपको एक औपचारिक पत्र, यानी जो किसके लिए आ सकता है कि अस्वस्थताया, अस्वस्थ हूं मैं यानी बीमार हूं, हेतु तो बीमारी के लिए दो दिन द्वयस्य दो दिन का अवकाशार्थम अवकाश के लिए प्रधानाचार्य प्रधानाचार्य प्रति प्रधानाचार्य के लिए लिखित प्रार्थना पत्रे मंजूषायाम लिखे हुए लिखे हुए प्रार्थना पत्र में मंजूषाया मंजूषा से पदानि चित्वा मंजूषा से पदों को चुनकर रिक्त स्थानों को पूर्ति कीजिए। और रिक्त स्थानों को पूर्ति करके बढ़िया आराम से उसी चीज को वहां पे अच्छे से पत्र को लिख देना, ठीक है, साफ साफ। और हमेशा पत्र और निबंध जब भी लिखेंगे इस बात का ध्यान रखिएगा कि जहाँ पे जैसे हम अपने क्या कर रहे हैं कि यहाँ पे हम अपने प्रधानाचार्य के लिए लिख रहे हैं या फिर अपने जिसके लिए भी लिख रहे हैं, तो कहाँ पे हमें क्या लिखना चाहिए, दूसरा हमें क्या लिखना है, कहाँ पे इस चीज़ को ख़त्म करना है, विषय जैसे पहले पता लिखना है जिसके प्रति हम लिख रहे हैं उसको लिख दीजिए, फिर उसके बाद कह रहे हैं कि विषय लिख दीजिए, फिर उसके बाद कह रहे हैं कि बीच का अंदर का वो लिखना है। तो हमें ये पता होना चाहिए कि शुरुआत कहाँ से करनी, जैसे टू द प्रिंसिपल स्कूल लिखना है, ये सब चीज़ें हम यहाँ लिखेंगे। फिर विषय उसके नीचे लिखेंगे एक पैराग्राफ छोड़ के। फिर उसके बाद हम उसके उनके लिए लिखेंगे अपना सर या मैडम या जो लिखते हैं, अपना महोदय लिखते हैं अपना, वो चीज़ें लिखेंगे। फिर उसके बाद कॉमा लगा के फिर नीचे लिखेंगे। देखिए उसका लिखने का हर एक का तरीका सही होना चाहिए, तभी उसके हमें सही नंबर मिलते हैं। यहाँ पर तो आपको केवल फिल इन द ब्लैंक्स लिखने हैं, वो भी आप तो कर ही लेंगे, लेकिन फिर भी उसको आप लिखिएगा सही तरीके से और नीचे धन्यवाद लिखेंगे, फिर यहाँ पर हम अपना नाम लिखेंगे, फिर उसके बाद दिनांक लिखेंगे। तो ये अपना एक फॉर्मेट हो जाता है, एक प्रारूप हो जाता है, जिसके अनुसार हमें क्या करना चाहिए, पत्र और अपने प्रार्थना पत्र को लिखना चाहिए। ठीक है, तो प्रार्थना पत्र में इन्होंने क्या क्या लिखा, बोले परीक्षा परीक्षा भवनम, ठीक है, परीक्षा भवन में के लिए भेज रहे हैं, परीक्षा भवन है जहाँ का नाम, उधर क्या कह रहे हैं, प्रधानाचार्य, आदरणीय प्रधानाचार्य। ठीक है, इसमें इन्होंने यहाँ पर एक चीज़ की थोड़ी सी मिस्टेक की हुई है, वो हम आपको थोड़ा सा बता देते हैं कि यहाँ पर जब ये टाइप हुआ है तो उसमें इन्होंने एक चीज़ जो भूल गए वो हम आपको यहाँ बता देते हैं कि सबसे पहले जो यहाँ पे जो चीज़ होनी चाहिए वो यहाँ पे नहीं लिखी है। जैसे यहाँ हम क्या लिखते हैं, भाई उन्होंने सीधा ऐसा ही लिख दिया, भाई ये चीज़ अगर वहाँ लिखी आती है तो तो हमें कुछ नहीं करना है कि ठीक है उन्होंने ऐसे दिया है तो इसमें हमें सिर्फ इसको भरना है। लेकिन अगर सही तरह से देखा जाए तो पहले हम क्या लिखते हैं, सेवायाम, सेवा में, यही हम बता दे रहे हैं, फिर उसके बाद की नीचे की चीज़ें बताएंगे। फिर हम कहेंगे सेवायाम प्रधानाचार्य, प्रधानाचार्य महोदयः, फिर यहाँ पे अपने स्कूल का नाम लिखेंगे, फिर उसके बाद उस जगह का नाम लिखेंगे जहाँ का स्कूल है, और वहाँ पे अगर पिन कोड भी अगर संग में दिया हुआ है तो उसको भी लिख देंगे। ठीक है, फिर उसके बाद फिर आता है हमारा विषय। ठीक है, फिर विषय आता है। फिर उसके बाद जब हम लिखते हैं, फिर लिखते हैं हम महोदयः या मान्यवरः, जो हम सर या मैडम लिखते थे ना, वो लिखेंगे मान्यवरः। इस प्रकार से हम संबोधन सूचक शब्द यहाँ पे लगाएंगे। फिर इसके बाद कॉमा के बाद फिर हम लिखेंगे सविनय निवेदन। इस प्रकार से हमारे एक एप्लीकेशन यानी प्रार्थना पत्र की शुरुआत हमें करना है। लेकिन यहाँ पर इन्होंने नहीं दिया है, भाई कई कई पे ऐसे भी फॉर्मेट से बना देते हैं, उन्होंने सिर्फ नाम, जगह का नाम लिख दिया, बोले परीक्षा भवनम आदरणीय, आदरणीय। हमने आपको पहले ही बताया है कि अपन पहले भरना शुरू नहीं कर देते हैं, पहले हम उसका अर्थ देख लेते हैं। जैसे ही हम अर्थ देख लेते हैं फिर मंजूषा पे चलते हैं, फिर मंजूषा हमें तुरंत पता चल जाएगा कि भाई हमें क्या लिखना है। यहाँ समझते हैं कि यहाँ लिखा है परीक्षा भवनम यानी किसी जगह का नाम है, फिर लिखा है आदरणीय। अब आदरणीय कौन होंगे, जिसके लिए लिख रहे होंगे हम पत्र, तो यहाँ पे किसके लिए लिख रहे हैं, बोले प्रधानाचार्य की, तो हम यहाँ पे उनको लिख देंगे।
फिर विषय बताएंगे कि अवकाश प्राप्त ये निवेदनम, अवकाश प्राप्त करने के लिए निवेदन कर रहा हूँ। सविनयम, सविनय से निवेदन करता हूँ, अस्ति सविनय से है, सविनय से जो भी है अब अपन बताएंगे कि अहम मैं आक्रांता अस्मि, मैं आक्रांत हूँ यानी ग्रसित हूँ, उससे पीड़ित हूँ। आक्रांता आ सकता है, पीड़ित आ सकता है, है ना। तो उसको हमें समझना है कि आक्रांता शब्द यानी आक्रमण हो गया। आक्रांता किस शब्द से है? आक्रमण शब्द, यानी आक्रमण हो गया, यानी मुझ पर, मुझे हो गया है, मैं पीड़ित हो गया हूँ, उससे परेशान हूँ। आक्रांता अस्मि, मैं पीड़ित हूँ, परेशान हूँ। एक एतस्मात्, इस कारण, इस कारणात्, इस कारण से, देखिए कारण के संग में इस शब्द आया था इसलिए इसमें भी पंचमी विभक्ति आ गई। एतस्मात्, एतस्य अस्य आता है। जहां पे आगे वाली विभक्ति जैसी होती है तो उसके पहले वाले भी जो हमारे अव्यय शब्द होते हैं उनको भी हम, अव्यय नहीं, हमारे जो सर्वनाम शब्द होते हैं उनको भी परिवर्तित कर लेते हैं। जैसे कारणात् था तो एतस्मात् हो गया। एतस्मात् कारणात्, इस कारण से विद्यालय, विद्यालय में, विद्यालय में आगंतुम, आने के लिए अस्मि हूँ, आने में हूँ, क्या हूँ पता चलेगा अपन को। अतः इसलिए मह्यम यानी मुझको अवकाशम प्रदाय, अवकाश प्रदान करने के लिए करके क्या करें, अनुग्रहतु, मुझे अनुग्रहित करें। एतयो, एतयो यानी इन, इन दिवसों में, दिवसयो अध्ययन से अध्ययन का जो, या का अर्थ होगा जो, भविष्यति होगा, ताम उसको, यतिष्ये उसको पूरा करूंगा। अब यहाँ पे अपना जब वहां पे उनने कह दिया हो गया, अनुग्रहित हो गया, उसने ये भी कह दिया कि इन दिवसों में मेरा जो जो भी होगा उसको पूरा करूंगा। अब भाई क्या होगा वो अपन देखेंगे। फिर इसके बाद धन्यवाद आ गया और इसके बाद क्या लिखा हुआ है हमारा, भवदीय। देखिए भवदीय शब्द आ गया आपका, यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, भवतः प्रिय शिष्यम भी आ सकता है, है ना, भवत, भवतः आज्ञाकारी शिष्य भी लिखा हो सकता है, भवदीय शब्द भी लिखा हो सकता है, ठीक है। यानी आपका कौन शिष्य, आपका शिष्य का खगा जो भी नाम है और उसकी तिथि लिख दीजिए कि ये हमारी तारीख है, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने इस पत्र को पूरा करने में। तो कैसे करेंगे, परीक्षा भवनम, परीक्षा भवन उसका नाम है। आदरणीय, आदरणीय कौन, किसको आदरणीय बना रहे हैं, किसके लिए लिख रहे हैं, तो सबसे पहले उनको ढूंढिए। बोले प्रधानाचार्य को ढूंढ रहे हैं, तो लिखिए यहाँ पे प्रधानाचार्य, विषय अवकाश प्राप्त निवेदनम, अवकाश प्राप्त करने के लिए निवेदन कर रहे हैं। सविनयम, सविनय के साथ क्या कर रहा हूँ, दूरी कर तुम दूर करूंगा, हानि करूंगा, धन्यवाद कर रहा है, दो दिन कर रहा है, असमर्थ कर रहा है, माम यानी मुझे कर रहा है, तीव्र ज्वर यानी तेज बुखार हो रहा है या निवेदन कर रहा है। बोले सविनय से पहले मैं निवेदन करूंगा, तो पहले हम लिख देंगे निवेदनम। सविनयम निवेदनम, सविनय के साथ निवेदन करता हूं। हमेशा ध्यान करिएगा, पहली जो लाइन पत्रों में होती है वो कौन सी होती है हमारी, अत्र कुशलम तत्रास्तु, कुशलम तत्रास्तु, ये लिखी होती है। और वहीं पर जब हम ये वाले अनौपचारिक पत्रों में जैसे माता को, पिता को, अपने मित्र को लिख रहे हैं तो वहां पर ज्यादातर आपको ये वाली लाइन दिख जाती है। दूसरी जो लाइन होती है औपचारिक पत्रों में, वहां हम जरूर पहले यही जरूर लिखे थे कि सविनयम और निवेदयम, निवेदनम, सविनयम निवेदनम यत। इतना ध्यान कर लीजिए कि ये चीज जरूर आएगी, इसमें से भी सविनय हटा सकते हैं, निवेदनम हटा सकते हैं या यत हटा सकते हैं, है ना। तो हमें ये चीज ध्यान रखनी है। यहाँ पे भी वो अत्र कुशलम तत्रास्तु में से भी अत्र हटा देंगे, तो कुशलम तत्रास्तु है तो आगे क्या लिखना है, तो बोले अत्र लिखना है अपन को। कुछ चीजें तो ऐसी हो जाती हैं कि पता ही हो जाती है कि भाई ये ये चीजें आएंगी। अब वो क्या कह रहे हैं, निवेदनम अस्ति, सविनय निवेदन है, यत कि अहम मैं आक्रांतः अस्मि, आक्रांत हूँ यानी आक्रमण कर दिया है। किसने कर दिया है, बोले तीव्र ज्वरेण, तीव्र ज्वर से आक्रांतः, तेज बुखार से, तीव्र यानी तेज, ज्वर यानी बुखार, तीव्र ज्वर से, और एन शब्द लगा है जिसमें तेज से शब्द आ रहा है तृतीया विभक्ति के लिए, तो क्या हो जाएगा, तीव्र ज्वरेण, तीव्र ज्वरेण आक्रांतः अस्मि, तीव्र ज्वर से आक्रांत हूँ। एतस्मात् इस कारण से, कारणात् विद्यालय, विद्यालय को आगंतुम आने के लिए अस्मि हूँ। क्या हूँ, बोले असमर्थ, असमर्थ हूँ, असमर्थः अस्मि हूँ। ठीक है, अब कह रहे हैं अतः मह्यम, अतः मुझको अवकाशम प्रदाय, अवकाश दीजिए, प्रदाय यानी प्रदान कीजिए। कितने दिन का, बोले दिन द्वयस्य लिखा है, दो दिन का। इनके भी अर्थ जैसे देखे, दूरी करने में हानि हो गया यानी नुकसान हो गया, धन्यवाद हो गया, दिन द्वयस्य दो दिन का हो गया, प्रधानाचार्य हो गया। इसमें मतलब साधारण से ही थे इसलिए ज्यादा इनकी हमने पहले अर्थों को नहीं बताया, साथ साथ में अर्थों को बताते जाएंगे। अतः मह्यम, अतः मुझको अवकाशम प्रदाय, प्रदान कीजिए। कितना, बोले दिन द्वयस्य, दो, द्वय यानी दो दिन, और सिया लगा दिया तो इसका अर्थ निकला काकी की, तो कहा दिन द्वयस्य यानी दो दिन का अवकाशम प्रदान, अवकाश प्रदान कीजिए। प्रदान करके क्या करे, मुझको माम अनुग्रहंतु, इनने खत्म नहीं किया, प्रदान करके अवकाशम प्रदान, प्रदाय प्रदान करके क्या करिए हमारा, माम यानी मुझे, अनुग्रहंतु मुझको अनुग्रहित कीजिए। एतयो दिवसो इन दिवसों में अध्ययनस्य अध्ययन का जो, अध्ययन का जो भविष्यति होगा, क्या होगा, बोले हानि, जो हानि होगी या जो नुकसान होगा, ताम यानी उसको, यतिष्ये यानी उसको दूर करूंगा, तो उसको दूरी कर तुम, तो दूरी उसको दूर करूंगा यानी उसको पूरा कर लूंगा, मेरे काम का जो नुकसान होगा उसको मैं पूरा कर लूंगा। ठीक है, अब हमारा क्या बचा, बोले यहाँ तक हो गया। अब उन्होंने कहा सिर्फ धन्यवाद और दिनांक बची हुई है तो इसको आगे अपन लिख लेते हैं। आगे कह रहे हैं नीचे उन्होंने धन्यवाद के लिए यहाँ पे नहीं लिखा, बोले यहाँ ये छूटा है धन्यवाद, तो बोले धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करके कौन बता रहा है, बोले मैं कौन हूँ, बोले आपका भवदीय शिष्य, आपका शिष्य नाम है वो लिख दिया, तिथि लिख दी यहाँ पे उन्होंने लिखी बीस आठ और दो हजार जो भी चल रहा हो वो लिख दीजिए। ठीक है, इन्होंने लिख दिया दो हजार और डेट डेट डैश जो उन्होंने लिख दिया अपन वही लिख दीजिए। अपन हमें वही डेट लिख देनी है जो हमारी परीक्षा का दिन होगा उसी दिन। तो आप क्या लिखेंगे उसमें, तीन जून दो हज़ार इक्कीस, टेंथ की संस्कृत की परीक्षा है, है? <laughs> तो हम वही अपनी लिख देंगे डेट। ठीक है, टेंथ वो भी कौन सी, CBSE की, बस उसी की डेट हम यहाँ पे लिख देंगे। ठीक, तो इस प्रकार से हमारा पत्र ये एक औपचारिक पत्र हो गया, एक अनौपचारिक और आपको बता देते हैं। तो अब हमें उम्मीद है कि अब आप कोई गलती नहीं करेंगे पत्रों में, बहुत आसान होता है। और हर चीज़ का हम कहते हैं देखो बता हम आपको कितने भी दें, लेकिन जब तक दो चार आप खुद से भी नहीं लिखोगे तब तक नहीं आएगा। आपकी व्याकरण की किताब हो उसमें आपके पत्र दिए हुए हों तो कुछ मत कीजिए, भले ही उसमें उसमें पूरा पत्र लिखा हुआ है लेकिन उनको पढ़िए जरूर। क्या होता है जब हम जिन उन चीज़ों को बार बार पढ़ते हैं तो एक तो क्या हमें उनका अर्थ समझ में आने लगता है। जब हम दो चार चीज़ों का खुद से अर्थ बना लेते हैं तब फिर क्या होता है कि हम जब सामने हमारे पास क्वेश्चन पेपर में आता है फिर वो हमारे लिए आसान हो जाता है, फिर हम बहुत आराम से उसको कर सकते हैं। ठीक है, एक अनौपचारिक पत्र और बता देते हैं, फिर आज हम इस टॉपिक को अपना पूरा कर लेंगे। तो पत्र आज हमारा हो जाएगा, कल फिर हम अपठित गद्यांश पर चलेंगे, प्रश्न अपने अपठित गद्यांश, प्रश्न निर्माण और एक अपना वो रह गया है अनुच्छेद लेखन, ये अपनी कुछ चीज़ें थोड़ी सी और रह गई हैं, उनको अपन जल्दी जल्दी अपन पूरा कर लेंगे, तीन चार दिन में ये पूरा हो जाएगा, फिर अपन टेक्स्ट बुक के भी सिलेबस पर आ जाएंगे। अब यहाँ पे एक अनौपचारिक पत्र कौन सा लिखा है कि सखीम प्रति, यानी अपनी सहेली के लिए लिखितम अधः पत्रम, नीचे लिखे पत्र में मंजूषात प्रदय शब्द, मंजूषा में जो शब्द दिए गए हैं तो पूरे त्वा पुनः लिखा, पूर्ण करके पुनः लिखिए, पुनः लिखिए। फिर से ऐसा ही नहीं है कि सिर्फ पूरा कर दो और पेपर में ही पूरा करके और आ जाओ, उसमें बुक कॉपी में लिखो ही नहीं। <laughs> मैंने कहा नहीं, पुनः लिखो, उसमें पूरा करो, मंजूषा में दिए जो शब्द हैं उनमें से पूरा करिए उस पत्र को और फिर उसको पुनः लिखिए, दोबारा से उसको लिखिए, ठीक है। तो भाई पहले अपन देख लेते हैं कि प्रश्न क्या कह रही है कि सखी के लिए एक पत्र लिखा गया है, ठीक है। अब यहाँ पे हम देख लें तो क्या लिखा है, निवेदनिया यानी निवेदन करती हूँ, पर्यटका यानी पर्यटक हो गए जिनको क्या कहते हैं हमारे ट्रेवलर कहते हैं ना कि घूमने वाले यात्री। त्वाम, त्वाम यानी तुमको, नमो नमः किसके लिए कहते हैं हम, जब नमस्कार कहते हैं उसके लिए कहते हैं। संपन्ना यानी पूर्ण, संपन्न हो गई यानी पूरी हो गई। प्रतीक्षा से यानी प्रतीक्षा यानी क्या होती है, हम क्या कर रहे हैं, उसका इंतजार कर रहे हैं या उसका वेट कर रहे हैं। संभाव्यते, संभावना है, संभाव्यते यानी संभावना है। शिमला नगरम, शिमला नगर। आगम आगामी मासस्य, आगामी यानी आगामी यानी आने वाले, आने वाले मास के, आ, आने वाले मास का, की, के का अर्थ से हम लगा लेंगे, ठीक है। ये हमने मंजूषा का पहले अर्थ थोड़ा समझ लिया, ठीक है। आगामी मासस्य, आगामी यानी आने वाले मास, उसया का अर्थ निकला है काकी के। अब देखते हैं हम कौन सखी लिख रही है, तो क्या शिमला नगरात, शिमला नगर के दिनांक, दिनांक जो भी है आप वो लिख दीजिए। प्रिय शकुंतले, प्रिय शकुंतले यानी वो अपनी सहेली को लिख रही है, तो उसकी सहेली कौन है, शकुंतला है। और संबोधन सूचक शब्द जो होता है उसमें एक ही मात्रा लगती है, देख लीजिएगा कोई भी जो शकुंतला है, प्रिया शब्द है, आकारांत स्त्रीलिंग में संबोधन में एक वचन में एक ही मात्रा लग जाती है, बा, हे बालिके हो जाता है, तो ऐसे ही ये होगा प्रिय शकुंतले। इसका अर्थ ये नहीं है कि दो हो गई, जैसे बालिका बालिके बालिका, आपका कोई दो है क्या यहाँ पे, बोले नहीं, यहाँ पे संबोधन है, संबोधन सूचक चिन्ह कह रहा है कि ये उन उसको संबोधित करके बात कर रही है, बोल रही है प्रिय शकुंतले यानी प्रिय शकुंतला, सप्रेम, प्रेम के सहित। अब वो क्या कह रही है, सप्रेम क्या कर रही है, निवेदनीय, निवेदन कर रही है, प्रेम के साथ निवेदन कर रही है कि अद्यैव तव, अद्य एव यानी आज, आज एव यानी आज ही, तब पत्रम प्राप्तम। देखिए अद्यैव शब्द है ना, दो चीजों से मिलकर बना, कैसे? अद्यैव यानी अद्य, अद्य का अर्थ होता है आज और एव, एव का अर्थ होता है ही। आज ही तब यानी तुम्हारा पत्रम प्राप्तम, तुम्हारा प्राप्त प्राप्त हुआ। तब यानी तब यानी तुम्हारी अर्धवार्षिकी परीक्षा, तुम्हारी अर्धवार्षिकी परीक्षा संपन्ना, संपन्न हो गई है। त्वम चा, अब तुम और तुम परीक्षा परिणाम, परीक्षा परिणाम का क्या कर रही हो? प्रतीक्षा से प्रतीक्षा कर रही हो। पर, पर, परीक्षा क्या कर रही हो? परिणाम का प्रतीक्षा कर रही हो। परीक्षा परिणाम का क्या कर रही हो आप? तब तक इंतजार कर रही हो, उसकी प्रतीक्षा कर रही हो। अत्रांतरे, इसलिए अत्र अंतरे, इस बीच में, अब तुम्हारी परीक्षा संपन्न हो गई है। अत्रांतरे देखिए दो, दो चीजों से मिलकर बना, अत्र और अंतरे। किससे बना है? अत्र का अर्थ हुआ अत्र यानी यहाँ, अंतरे बीच में, अंतरे का अर्थ होता है बीच में, ठीक है। यहाँ बीच में क्या करो? त्वम तुम, आगच्छ आओ, अत्र यानी यहाँ, शैत्यम यानी शीत, जो हमारी शीत ऋतु होती है, शरद ऋतु होती है, तो कह रहे शीत यानी हमारी ठंड का प्रवर्धयते, यहाँ पर ठंड क्या प्रवर्धम बढ़ रही है। प्रारंभे यानी प्रारंभ में हिमपात, हिमपात होगी, हिमपात हो सकती है। यदा यहाँ पर जब हिमपातो भवति, जब यदा का अर्थ क्या हुआ? जब हिमपातो भवति, हिमपात होती है, तदा वृक्षा, तब वृक्ष कैसे हो जाते हैं पता चलेगा अभी कि क्या हमें उसमें आएगा। हमारे पास बहुत सारे शब्द हैं। वन वृक्षाः वनस्पतयः, वृक्ष और वनस्पति, राजमार्ग और राजमार्ग कैसे होते हैं? श्वेत वर्णे, श्वेत वर्ण वस्त्रे, श्वेत वर्ण से वस्त्र से आच्छादित एवं शोभन्ते, यानी ऐसे लगते हैं सफेद उन्होंने चादर ओढ़ ली हुई, श्वेत वस्त्र आच्छादित ओढ़ कर, आच्छादित यानी ढक कर एवं शोभन्ते, ऐसे लगते हैं कि सब वृक्ष वनस्पति राजमार्ग सब सफेद वस्त्र से ढक गए हैं। देश से, देश के विभिन्न भागेभ्य, विभिन्न भागों से, देश के विभिन्न भागों से एतद इसको द्रष्टुम देखने के लिए अत्र आगच्छति आते हैं। अब कौन आते हैं अपन देखेंगे। मम गृहे मेरे घर में सभी वीक्ष्य प्रसन्ना भवन्ति, देखकर प्रसन्न होंगे। अब किसको देखकर प्रसन्न होंगे देखेंगे। आशा से यानी आशा है, त्वम तुम, नूनम यानी जल्दी ही, शीघ्र ही आगमिष्यसि, आगे आगमिष्यसि आओगे। गृहे सर्वेभ्य मम प्रणामांजलः, सब क्या कर रहे हैं, मेरा प्रणाम कर दीजिए। फिर उसमें आप बाद में लिख दीजिए जो आप धन्यवाद लिखना है, नमस्कार लिखना है, जो भी लिखना है वो लिख के फिर इसके बाद अपना नाम लिख देंगे कि तब अभिन्न हृदय, तुम्हारी अभिन्न हृदय, यानी तुम हमारा दोनों एक हृदय, हमारे मतलब क्या कहते हैं अपने दोस्त और क्या कहते हैं कि हम तो बिल्कुल एक एक हृदय जैसे ही हैं। तो अभिन्न हृदय, तुम्हारा हृदय और मेरा हृदय अलग नहीं है, इसीलिए ये शब्द हम अपने मित्र के लिए प्रयोग करते हैं। तब अभिन्न हृदय, तुम्हारी अभिन्न हृदय, तुम्हारे हृदय से अलग नहीं है, तुम्हारी ऐसी मित्र है प्रियंवदा, उसका नाम लिख दीजिए। तो अब हम आगे बढ़ते हैं अपने किन की ओर। अब हम इनको पूरा करना शुरू करेंगे। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले इसमें हम अपना दिनांक लिख देंगे, ठीक है, जो दिन होगा उसकी तारीख लिखेंगे। फिर लिखेंगे प्रिय शकुंतले, प्रिय शकुंतला, सप्रेम, सप्रेम में क्या कर रही हूँ, प्रेम के सहित निवेदन कर रही हूँ, निवेदनिया, प्रेम के सहित मैं निवेदन कर रही हूँ कि अदेव आज तुम्हारा पत्र प्राप्तम, अद्यव तब पत्रम प्राप्तम, तब अर्धवार्षिकी परीक्षा संपन्ना, तुम्हारी अर्धवार्षिकी परीक्षा संपन्न हो गई है। त्वम च, और तुम परीक्षा परिणाम का क्या कर रही हो, प्रतीक्षा से, तुम उसकी प्रतीक्षा कर रही हो। अत्र अंतरे, इस बीच में, त्वम, यहाँ पे ये नहीं आ गया, अत्र अंतरे इस बीच में, इस बीच में तुम आगच्छ, आओ। कहाँ आओ, बोले शिमला नगरम, क्योंकि कहाँ रहती है, बोले वो शिमला नगर में रहती है, शिमला नगर में रह रही है, ठीक है। तो वो कह रही है शिमला नगर में आओ। फिर कह रही है अत्र शैत्यम प्रवर्धम, अत्र यानी यहाँ, शीत यानी ठंड, प्रवर्धम बढ़ रही है। और फिर क्या कह रहे हैं, किसके प्रारंभ में, बोले ये कह रही है कि आगामी मासस्य प्रारंभे, आने वाले मास के प्रारंभ में हिमपातः, हिमपात की संभाव्यता, संभावना है। तो पहले हम क्या बताएंगे कि आने वाले मास में हिमपात होने की क्या है, संभावना है। ये नहीं कि होगी, ये नहीं है, ये संभावना बताई जा रही है कि संभावित संभावना है। यदा हिमपातो भवति तदा वृक्षा, जब हिमपात होता है तब वृक्ष कैसे हो जाते हैं, वृक्ष वनस वनस्पतयः यानी वनस्पति, राजमार्ग श्वेत वर्ण वस्त्र, श्वेत वर्णों को आच्छादित हो जाते हैं, ढक जाते हैं, एवं शोभन्ते, ढककर सुशोभित होते हैं। देशस्य विभिन्न भागे, देश के, देश के विभिन्न भाग से कौन आते हैं, बोले एतद दृष्टुम आगच्छन्ति, देखने के लिए आते हैं। तो बोले कौन आते हैं, बोले पर्यटका, पर्यटका। तो यहाँ लिख देंगे हम पर्यटका, यानी पर्यटक क्या करते हैं, आगच्छन्ति, आते हैं। मम सर्वे, मम गृहे मेरे घर में सभी, देखिए यहाँ पे मैं शब्द क्यों आ रहा है, बोले एक ही मात्रा लगी है। मेरे घर में सभी वीक्ष्य देखकर प्रसन्ना भवंती भविष्यंती होंगे। बोले क्या देख, किसको देखकर होंगे? बोले त्वाम, तुमको, तुमको देखकर कैसे होंगे? प्रसन्न होंगे। आशा से तुम नूनम आगमिष्यन्ति, यानी तुम आशा है कि तुम जल्दी आओगे। गृहे सर्वे मम प्रणामंजल, यानी गृह में सभी को प्रणामांजल। फिर अंत में हमने क्या दिया? नमो नमः, प्रणाम। तो यहाँ पे लिख दिया नमो नमः, बाद में नमस्कार कर दिया और फिर कह दिया तब अभिन्न हृदय प्रियम वदा। अभिन्न हृदय ये शब्द आ सकता है, बोले देखिए तब मित्रम भी आ सकता है, तुम्हारी मित्र आ सकती है, तुम्हारी सखी लिखा हुआ आ सकता है, लेकिन अगर अभिन्न हृदय आ जाए तो समझ लीजिएगा ये किसी मित्र के बारे में बात कर रहे हैं। अभिन्न हृदय, भाई ये अगर हो सकता था कि यहाँ पे वो फिल इन द ब्लैंक्स दे देते, खाली स्थान दे देते, रिक्त स्थान होता और यहाँ पे कहते कि इसमें लिखिए, और हमारे पास एक शब्द ये अभिन्न हृदय लिखा होता तो आप कहते कि यहाँ पे तो मम मित्रम तब मित्रम होता है कि तुम्हारा मित्र, यहाँ पे त्वम तब सखी होता है कि तुम्हारी सखी, लेकिन ये अभिन्न हृदय शब्द क्या है? तो इसका अर्थ है कि अभिन्न का अर्थ होता है अलग ना होने वाला हृदय, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं अभिन्न हृदय। तो हमारे मित्र के लिए हम इस शब्द का भी प्रयोग कर सकते हैं, हो सकता है। तो ये चीज़ हमने आपको बता दी। तो अब हमने कम से कम आपको छः सात प्रकार के औपचारिक और अनौपचारिक पत्रों को बता दिया है। अब हमें भी आशा है कि अब आप लोग गलती नहीं करोगे और सही सही अपने पत्र लिखोगे और अपने पाँच नंबर अपने में पूरे ले लेना है, ठीक है। तो नेक्स्ट Video में अब हम कल मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए।